Hello my dear students, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। स्वागत है आपका definitesuccesspathshala पे, India one of the most trusted online platform for class 9 to class 12। आपको यहां मिलता है top quality education from India one of the best educators, जो कि मेरे दोस्त भी हैं, और मैं हूं आपका Maths मेंटर rahul, और हम कर रहे हैं क्लास 10th का ट्वेल्थ चैप्टर यहाँ पे पढ़ रहे हैं, मतलब कुल मिला के सॉल्व कर रहे हैं, पढ़ रहे हैं। तो उसका हमने एक सेशन ऑलरेडी कंप्लीट कर दिया है, जिसमें हमने बात की थी कि what exactly is the idea behind combination of solids. तो ये जो पूरा कॉन्सेप्ट है कॉम्बिनेशन ऑफ Solids, इसको हमने समझने की कोशिश की थी <clears throat> कैसे होता है, क्या होता है। और उसमें मेजरली हमारा जो कॉन्सेंट्रेशन था वो था सरफेस एरिया वाले प्रॉब्लम्स पे। आज के लेक्चर में हम पूर्णतः कोशिश करेंगे कवर करने की वॉल्यूम वाले टॉपिक को, मतलब कॉम्बिनेशन ऑफ Solids का वॉल्यूम कैसे निकलता है वो यहां पे हम सीखने वाले हैं। As compare to your previous वाला लेक्चर थोड़ा सा यहाँ पे इजी हो जाता है, क्योंकि इसमें दिमाग इन टर्म्स ऑफ फॉर्मूला कौन सा यूज करना है वो थोड़ा कम लगता है, क्योंकि वॉल्यूम के फॉर्मूले में वैरायटी नहीं ही है, है ना। सरफेस एरिया में आपको कर्व्ड सरफेस एरिया या फिर टोटल लेना है या फिर नीचे का बॉटम लेना है, वो सब सोचना पड़ता है। यहाँ पे उतनी प्रॉब्लम्स नहीं आती है। और फिर साथ ही साथ लगे हाथ अपन इतना पढ़ लेंगे तो Exercise 12.2 को भी खत्म कर देंगे। तो सरफेस एरिया ये वाला जो क्वेश्चन है वो थोड़े से कॉम्प्लेक्स वाले कैटेगरी में आते हैं, और वॉल्यूम वाले जो है वो as compare to surface area easy होते हैं। तो इनमें आप देखोगे कि सवाल में कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ाने के लिए कुछ ज्यादा एलिमेंट्स डाल दिए जाते हैं, ठीक है, जो कि with when we go in the exercise deep में क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो आपको अच्छे से समझ में आएगा कि मैं किस बारे में चर्चा कर रहा हूं, ठीक है। चलिए देखो, पिछले सेक्शन में, पिछले वाले लेक्चर में हमने क्या पढ़ा था, तो हमने डिस्कस किया था किसके बारे में, तो हमने डिस्कस किया था सरफेस एरिया निकालने के बाद of solids made up of combination of two और मोर बेसिक Solids, ठीक है। आज के लेक्चर में हम बात करेंगे उनके वॉल्यूम की, ठीक है। अब यहां पे आपको क्या ध्यान रखना है कि भैया जब आप सरफेस एरिया कैलकुलेट करते हो, जब आप सरफेस एरिया कैलकुलेट करते हो, आपने वो सरफेस एरिया ऐड नहीं किए थे जो कि आपके यहाँ पे थोड़ा सा ऐसा कह सकते हो सैक्रिफाइस हो रहे थे, ठीक है। जैसे आप यहाँ पे देखोगे कि वो वाले सरफेस एरिया जो कि डिसअपियर हो जा रहे हैं, जैसे मैंने अगर सिलेंडर के ऊपर कोन रख दिया तो सिलेंडर का टॉप सरफेस और कोन का बॉटम सरफेस, फ्लैट वाला सरफेस एक दूसरे के ऊपर आ गए, तो उन्होंने वो सैक्रिफाइस कर दिया, वो डिसअपियर कर दिए, तो उनको आपने नहीं ऐड किया था। लेकिन वॉल्यूम में क्या हो जाता है, वॉल्यूम में सरफेस का खेल है ही नहीं, वॉल्यूम में पूरा ही शामिल हो जाता है। इसीलिए इन वाले केसेस में जब आप वॉल्यूम निकालोगे तो this will not be the case, ठीक है, when we calculate the volume. ठीक है, the volume of solid formed by joining two basic solids will be actually the sum of volume of the constituent. So यहाँ पे वो क्या बोल रहा है कि जब आप ऐसे किसी का सॉलिड का वॉल्यूम निकालोगे, ठीक है, तो फिर उस केस में आपको सीधे-सीधे दोनों इंडिविजुअल सॉलिड्स के कॉन्स्टिट्यूएंट्स के वॉल्यूम को ऐड करना है। ठीक है, अब यहाँ पे ऐसा हम और अच्छे से कब सीख पाएंगे, जब हम कुछ क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। तो चलिए प्रस्थान करते हैं, एग्जाम्पल्स को हम यहाँ पे सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। Shanta runs an industry in a shed which is made up of a cuboid. तो एक cuboid surmounted by half cylinder आपको चित्र में दिख रहा है। तो वो जो डोम जैसा स्ट्रक्चर है वो अगर देखो किसी छोटी स्पेस में होता प्रोबेबली हम उसको कहते हैं हेमिस्फेरिकल है, लेकिन क्योंकि क्यूबॉइड के ऊपर है तो प्रोबेबली उसका शेप हेमिस्फेरिकल नहीं लग रहा है बल्कि आधे सिलेंडर जैसा लग रहा है। ठीक है, तो आपका यहाँ पे डायमेंशन दिए हैं एट इस इन, अ, सेवन इंटू फिफ्टीन। ठीक है, उसके बाद हाइट आपको दी है यहाँ पे किसकी, आपके कोनिकल पार्ट की, सॉरी क्यूबॉइडल पार्ट की हाइट है 8। आपको निकालना है कि अंदर कितना वॉल्यूम वो होल्ड कर सकती है। फर्दर अब यही देखो मैं बोला था कि अगर कोई सिर्फ इतना बोलता कि वॉल्यूम निकाल दो तो प्रोबेबली अगर यहां पे सवाल खत्म हो जाता तो बहुत इजी काम होता। क्या, volume of cuboid plus volume of half cylinder, खत्म बात। इतना करने पे टीचर नंबर देता, लेकिन उन्होंने क्या किया है, जानबूझ के सवाल को 10th के लेवल का बनाने के लिए आगे कुछ एलिमेंट ऐड कर दिया है ताकि बच्चे को थोड़ी मेहनत करनी पड़े। क्या है वो एलिमेंट, तो यहाँ पे देखो आगे क्या लिखा है, further suppose machinery in the shed occupies total space of three thousand three hundred metre cube and there are 20 workers, each occupy about 0.08 metre cube space. तो आपको बताना है हाउ मच एयर है, कितनी एयर है, ये आपको यहां पे बताना है। ठीक है, तो मैं आपसे क्या कह रहा था कि अगर मैं सिर्फ सरफेस, सिर्फ वॉल्यूम की बात करूं तो प्रोबेबली क्वेश्चंस इजी हो जाएंगे, पर क्योंकि ये एक्स्ट्रा एलिमेंट हो गया तो मुझे अब थोड़ी सी और मेहनत करनी पड़ेगी। अब यहां समझना, शुरू में कैसे करूंगा, सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पे डायमेंशंस की। तो यहाँ पे हम लिख रहे हैं भैया देखो सबसे पहले कि डायमेंशंस ऑफ किसके, तो सर यहां लिखा आपने dimensions of cuboidal part. Dimensions of cuboidal part कितने हो जाएंगे, तो सर वो अगर हम देखें तो लेंथ हो जाएगी हमारी 7 मीटर्स, देखो डायग्राम में दिया हुआ है तो हमारे लिए आसान काम है। ब्रेड्थ हो जाएगी हमारी 15 मीटर्स और हाइट हो जाएगी 8 मीटर्स।
और हाइट कितनी सर? हाइट हो जाएगी h would be equal to 8 metres, ठीक है। नाउ दूसरा हमें क्या पता होना चाहिए यहाँ पे सर? दूसरा हमें पता होना चाहिए हमारा डायमेंशंस ऑफ द कोनिक, आपका सिलेंड्रिकल पार्ट, ठीक है। तो आपने लिखा यहाँ पे dimensions of cylindrical part, cylindrical, cylinder की स्पेलिंग, हाँ सिलेंड्रिकल पार्ट। तो चलिए उसके लिए आपको क्या क्या चाहिए? तो सर सिलेंड्रिकल पार्ट के डायमेंशंस में एक तो आपको मिलना चाहिए हाइट, ठीक है। तो अगर आप ध्यान से देखो वहां तो सिलेंडर की हाइट यहाँ पे ये हो जाएगी, है ना, 15 मीटर्स, ठीक है ना, बिल्कुल सर। और उसका जो रेडियस है वो भी मुझे पता होना चाहिए, लेकिन रेडियस नहीं पता मुझे, ये पता है कि ये 7 है, ठीक है। तो प्रोबेबली ये एक्ट करेगा एज द डायमीटर, तो रेडियस हो जाएगा सेवन बाय टू मीटर्स, ठीक है। चलिए यहाँ पे अपन अंडरस्टैंडिंग के लिहाज से एक पार्टीशन कर देते हैं क्रिएट, ताकि ये दोनों डायमेंशन हमने लिख दिए। अब बात आ जाती है इसका वॉल्यूम क्या होगा। तो यहाँ पे आप कहोगे भैया देखिए कि आपका volume of, volume of industry है, क्या नाम है, हाँ तो वॉल्यूम ऑफ द शेड लिख दो। तो volume of shed would be equal to, if you think about it sir, एक तो पूरा पूरा आपने क्यूबॉइड ले लिया है तो आपने कहा वॉल्यूम ऑफ क्यूबॉइड। दूसरा ऊपर जो सिलेंड्रिकल टॉप आपने बनाया है वो आधा है, आधा मतलब कैसे कि आधा ही सिलेंडर हुआ है, बाकी नीचे तो आपका क्यूबॉइड आ गया है, तो इसलिए plus half volume of, half volume of cylinder. अच्छा एक बात समझना, जब मैं कह रहा हूं हाफ वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर तो बहुत लोग ये ना सोचे दिमाग में कि अगर ये सिलेंडर है तो उसका हाफ हमने कहां से किया है, उसका हाफ हमने ऐसे किया है ना, तो फिर तो नया सिलेंडर बन जाएगा, तो उसकी तो हम कैलकुलेशन कर ही सकते हैं। यहाँ पे हाफ हमने क्यों बोला, क्योंकि आपने सिलेंडर को इस तरीके से कट करके एक हिस्से को ऊपर रख दिया है, ठीक है। अगर ऐसे में आप हाफ करते हो, ये वाला अगर आप हाफ करते हो तो फिर आपको केवल हाइट एडजस्ट करनी है, उसमें हाफ नहीं होता, ठीक है। पर यहाँ पे हाफ क्यों किया हमने, क्योंकि आपने ऐसे काटा है, वर्टिकली काटा है, यू कैन से दैट, ठीक है। चलिए तो ये आपकी अंडरस्टैंडिंग के लिए हमने ड्रॉ कर दिया ताकि आपको कोई कंफ्यूजन ना हो। अब यहाँ पे आप देखोगे भैया वॉल्यूम निकालना है आपको, तो आप यहाँ पे इजीली रखा दो, रख दोगे फॉर्मूला। तो वॉल्यूम इज इक्वल्स टू अपने क्यूबॉइड का हो गया L into B into H plus half into pi R square H, ये हमारा फॉर्मूला है, राइट, है ना। तो चलिए अब आप क्या करेंगे, वैल्यूज को रख देंगे और अपना आंसर बता देंगे, सिंपल सी बात है यहाँ पे। तो ये हो जाएगा वॉल्यूम इक्वल्स टू कितना सर, सेवन इंटू एट, यहाँ पे seven into fifteen into eight plus half into pi की जगह रखा मैंने twenty two by seven R square, मतलब यहाँ पे हो जाएगा seven by two into seven by two, वहां पे जगह कम है तो मैं नीचे लिख देता हूं, ठीक है। तो यहाँ पे हमने लिख दिया भैया एट।
Plus half into pi की जगह लिखा मैंने 22 by seven into seven by two into seven by two into H हमारा कितना था, हाइट कितनी बोली थी हमने सर, हाइट है 15। चलिए तो अब ये कैलकुलेशन हमें कुल मिला के करना है और यहाँ पे 15 के नीचे कुछ नहीं, तो मैंने 1 लगा दिया क्योंकि सब कुछ फ्रैक्शन में ही था, टू अवॉइड एनी कंफ्यूजन। अब यहाँ पे अगर कुछ कैंसिलेशन हो रहा है तो पहले उसको कर देते हैं। सर ये 7 से 7 जाएगा, यहाँ पे 2 से ये कैंसिल होके 11 हो जाएगा, और तो कुछ कैंसिल नहीं हो रहा है। तो अगर मैं यहाँ पे फर्दर लेके जाऊँ मेरे कैलकुलेशंस को एक नए पेज पे, तो I need 7 into fifteen into eight and then I need बाकी सारे को मल्टीप्लीकेशन। तो यहाँ पे मैंने एक कर दिया, तो volume would be equal to 7 into fifteen into eight, seven eight जा होता है 56, 56 इंटू हम कर देंगे 15, फिर उसमें प्लस कर देंगे, यहाँ पे आप देखो 11 into seven into fifteen into upon four, क्योंकि नीचे दो टू अभी बाकी हैं, तो 11 इंटू 7, आपने कहा 11 into seven into fifteen upon four, ठीक है, ये क्लियर है बिल्कुल सर, कोई दिक्कत तो नहीं, जरा सी भी नहीं सर। अब यहाँ पे थोड़ा ईज ऑफ कैलकुलेशन के लिए आई कैन टेक 15 कॉमन, तो अंदर मेरे पास आ जाएगा 56 प्लस 11 सेवन सा होता है 77 बाय फोर। दो ऑप्शन है, या तो इसको डिवाइड कर दूं क्योंकि सेवन फोर से डिविजिबल हो जाएगा प्रोबेबली, ऐसी कोई बात नहीं है, या फिर मैं एलसीएम लेके ऐड करके फिर उसको करूं, तो एक ही चीज है, कुछ भी कर सकते हो। तो 15 इंटू यहाँ पे आपने लिखा 56 प्लस 4 से डिवाइड किया तो 4 वन जा फोर थर्टी सेवन, फोर नाइन जा थर्टी सिक्स, यहाँ पे आ जाएगा 4, डेसिमल लगाया 10, फोर टू जा एट, फोर फाइव जा ट्वेंटी। चलिए तो आपका वॉल्यूम आ जाएगा, यहाँ पे आप देखोगे 15 into fifty six into nine plus nineteen point two five, तो 56 प्लस 20 करोगे तो आपको मिलेगा 76, उसमें से 0.75 माइनस कर दो तो हो जाएगा 75.25। अब ये मल्टीप्लीकेशन आपको करना पड़ेगा तो आपको फाइनली वॉल्यूम ऑफ शेड मिल जाएगा। तो यहाँ पे आप लिखोगे volume of shed is equal to, बताओ कितना आ रहा है मल्टीप्लाई करने पे, व्हाट इज 15 इंटू 75.25, कितना आ रहा है आपका आंसर, फिर उसके हिसाब से हम आगे बढ़ेंगे। तो सर जब आपने मल्टीप्लाई किया इन दोनों को तो प्रोबेबली आपको यहाँ पे आंसर मिलना चाहिए लगभग कितना सर, 1128.75, राइट। तो आपने लिखा यहाँ पे 1128.75 मीटर क्यूब।
चलिए ये क्लियर हो गया बिल्कुल। ये वॉल्यूम ऑफ शेड ऑफ, मतलब यहाँ पे आपको बता दिया कि टोटल क्वांटिटी ऑफ एयर कितनी हो सकती है। लेकिन अब आपके पास आ जाता है second and the complexity increasing part. इसमें आपने क्या बोला कि ये टोटल शेड का वॉल्यूम था, मतलब अगर कुछ नहीं होगा तो इस पे क्या होगी, एयर होगी, ठीक है। तो अब आपको यहाँ पे क्या-क्या हटाना है, यहाँ पे आपको वो वो चीजें हटानी है जो कि स्पेस ले रही हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप लिखोगे व्हेन एम्प्टी, तो व्हेन एम्प्टी वॉल्यूम या क्वांटिटी ऑफ एयर, या आप लिख सकते हो जो भी आप लिखना चाहो। यहाँ पे सवाल में देखो कैसा लिखा है, सवाल में लिखा है तो हाँ स्पेस ऑक्यूपाइड बाय एयर, तो यहाँ पे आप लिख सकते हो space occupied by air is how much. तो सर जब खाली होगा तब ये पूरा एरिया स्पेस जो होगा वो एयर ने यहाँ पे फिल कर दिया होगा। पॉइंट इलेवन पॉइंट टू एट, हाँ पॉइंट सेवन फाइव, ठीक है, one one two eight point seven five metre square, metre cube, sorry not square because ये वॉल्यूम है, ठीक है। अब now space occupied by machine, space occupied, क्योंकि अब मशीन आ जाएगी तो भैया आपको क्या करना पड़ेगा, एयर को बाहर निकालना पड़ेगा। तो space occupied by machine if I am not wrong is 300 metre cube, if I am not wrong, एक बार चेक कर लो। हाँ जी sir, space occupied by machine is 300 metre cube, sorry. और अब आपने वर्कर्स की बोली तो वो भी हम लिख लेते हैं यहाँ पे, तो हम बोलेंगे भैया space occupied by 20 workers, space occupied by 20 workers. अब ये कैसे निकलेगी, तो सर आपको एक की दी गई है, 20 की निकालनी है, तो वो आप कैलकुलेशन करोगे 20 इंटू 0.08, तो आपने यहाँ पे किया 20 इंटू 0.08, एक तो 20 का 0 है तो उससे डेसिमल एक शिफ्ट हो गया, 8 दूनी 16 होता है तो प्रोबेबली आएगा 1.6 मीटर क्यूब। ये क्लियर है। तो 20 लोगों ने कितना ऑक्यूपाई किया सर, 20 लोगों ने ऑक्यूपाई किया 1.6 मीटर क्यूब। अब जो मेरे यहाँ पे रिमेनिंग बचेगा वो मुझे पता लगाना है। देखो लिखा है ना how much air is in the shed, ठीक है। तो यहाँ पे आप कहोगे रिमेनिंग, सो आप लिखोगे यहाँ पे therefore air in the shed, air remaining in the shed, क्योंकि जहाँ पे कुछ नहीं होगा वहाँ पे हवा होगी, है ना। तो air remaining in the shed Would be equal to how much? तो सर ये हो जाएगी आपके 1128.75 में से माइनस कर दो 300 और माइनस कर दो 1.6, तो आपको यहाँ पे आंसर मिल जाएगा कितना? तो सर देखिए 1.6 पहले अगर मैं माइनस करूँ तो ये हो जाएगा 1127.15, ठीक है, उसमें से 300 और माइनस कर दो, ठीक है, तो सर 11 में से 3 गया तो 8 बचेगा, तो प्रोबेबली आपका आंसर आएगा 827.15 मीटर क्यूब। इतना इलाका किसके पास होगा? इतना इलाका होना चाहिए हमारी एयर के पास। इज दिस क्लियर? क्या यहाँ तक कोई दिक्कत जरा सी भी नहीं सर? तो 827.15 मीटर स्क्वायर मीटर क्यूब हमारा वो एरिया है, वो वॉल्यूम है या वो स्पेस है इन द एंटायर शेड जो कि एयर के पास होगा। शुरू अपन ने यहाँ से किया था तो पहले यहाँ का स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है, पहले डायमेंशंस लिखे, फिर फॉर्मूले को यहाँ पे डिस्कस किया, उसके बाद आगे सॉल्व किया, फिर आपने निकाला वॉल्यूम, लेकिन वो केवल वॉल्यूम निकालने से हमारा काम नहीं बनने वाला था, सवाल को कॉम्प्लेक्स बनाने के लिए कुछ और जानकारी भी थी, उसको हमने यूज करके अपना फाइनल आंसर बता दिया कि 827.15 मीटर क्यूब आपका यहाँ पे स्पेस ऑक्यूपाइड बाय एयर होना चाहिए आफ्टर एवरीथिंग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर प्रस्थान करें। Example number 6, a juice seller was serving his customers using glasses as shown in figure 12.13. The inner diameter of the cylindrical glass was 5 centimeter, but the bottom of the glass had a hemispherical raised portion. <clears throat> तो वो ये होता है ना, बहुत बार आप देखते होंगे कि दिखने में बड़ा है लेकिन एक्चुअली उसको नीचे से आपने ऐसे बनाया है कि वो आपकी काफी सारी स्पेस को ऑक्यूपाई कर लेता है और उसमें आपका कंटेंट कम जाएगा, मतलब मटेरियल कम जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखो raised portion which reduce the capacity of the glass. If the height of the glass was 10 centimetre, find the apparent capacity of the glass and its actual capacity. चलिए तो यहाँ पे देखिए अपेरेंट कैपेसिटी मतलब दूर से देखने में कैसा लग रहा था, कितनी कैपेसिटी होगी। तो देखो दूर से अगर आप देखोगे उसको तो आपको वो सिलेंडर ही दिखेगा। तो अपेरेंट कैपेसिटी निकालने के लिए हमें क्या निकालना पड़ेगा, तो सर हमें निकालना पड़ेगा सिलेंडर का वॉल्यूम, और एक्चुअल कैपेसिटी पता लगाने के लिए हमें उसमें से ये जो अंदर हेमिस्फेरिकल गड्ढा है इसका वॉल्यूम करना पड़ेगा सब्ट्रैक्ट, रिड्यूस, तो फिर हमें मिल जाएगी हमारी एक्चुअल कैपेसिटी। तो यहाँ पे हम सबसे पहले क्या लिखेंगे, सबसे पहले सर हमें यहाँ पे मेंशन करना पड़ेगा हमारे डायमेंशंस, किस किस के, तो पहले हम बात करेंगे यहाँ पे डायमेंशंस ऑफ, यहीं पे मैं लिख दे रहा हूँ हेमिस्फेरिकल पार्ट, क्योंकि उसमें तो कुछ ज्यादा होता नहीं है, हेमिस्फीयर का सिर्फ एक रेडियस ही तो होता है और क्या होता है। तो आपने डिजाइन ऐसे किया है कि पूरा वो जैसा हमारा सिलेंडर है ठीक उसी के साथ चल रहा है, उसी डायमेंशन के साथ चल रहा है। तो आपका डायमीटर था 5, तो रेडियस हो जाएगा 5/2, यानी ये हो गया 5/2 सेंटीमीटर। चलिए इतना क्लियर है बिल्कुल सर। अब आ जाते हैं हमारे सिलेंड्रिकल पार्ट पे। तो डायमेंशंस ऑफ सिलेंड्रिकल पार्ट, कितना होगा भैया सिलेंड्रिकल पार्ट का डायमेंशन? तो सर हाइट उसकी इन्होंने कहा 10 सेंटीमीटर है ना, राइट? बिल्कुल sir, h would be equal to 10 centimetre और आपका जो रेडियस होगा वो कितना होगा? तो सर रेडियस हो जाएगा वही डायमीटर का आधा यानी 5/2 सेंटीमीटर। अब इनका आदेश है कि भैया आपको पाई की वैल्यू 3.14 यूज करनी है, तो वही हम यूज करेंगे। यहाँ पे पहले काम करते हैं, एक पार्टीशन ड्रॉ कर लेते हैं। अरे भैया सीधे हो जाओ, तो उसके लिए हमारे पास लाइन बनाने का ऑप्शन है, तो क्यों ही मेहनत कर रहे हैं अपन। ऑल गुड टू गो, बिल्कुल सर, चलिए बहुत बढ़िया। अब ये समझना कैसे निकालोगे अपेरेंट कैपेसिटी, तो यहाँ पे बोलेंगे कि नाउ क्या नाम है भैया, वर्ड है अपेरेंट कैपेसिटी, मतलब दिखने में कितनी लग रही है कैपेसिटी। तो दिखने में तो हमें वो पूरा सिलेंडर ही लग रहा है सामने से, तो, तो हम बोलेंगे apparent capacity is equals to apparent capacity would be equal to volume of cylinder. तो मैं शॉर्ट में लिख रहा हूं अपेरेंट कैपेसिटी को AC is equals to pi R square H. ठीक है, अब आपने फॉर्मूला लिख दिया, बस आपको वैल्यू रखनी है। तो apparent capacity AC is equals to, यहाँ पे आपने कितना बोला सर, यहाँ पे हमने बोला कि पाई की जगह रखना है 3.14, आर स्क्वायर मतलब ये हो गया 5/2 इंटू 5/2 इंटू एच की जगह आ जाएगा 10। फेयर इनफ, चलिए कोई दिक्कत तो नहीं, जरा सी भी नहीं सर। अब क्या करेंगे हम, तो सर इसको सॉल्व करेंगे और हमारा आंसर हम इजीली बता देंगे। चलिए, तो अब यहाँ पे अगर आप देखोगे, अब आगे फर्दर कैसे इसको हम अप्रोच कर सकते हैं, तो सर बहुत सिंपल सी बात यहाँ पे हमें करनी है, और वो बात क्या है सर, वो बात है बेसिक मल्टीप्लिकेशन करना और अपना आंसर बताना है। देखो अब इतना तो करना पड़ेगा, बिना उसके कौन सा टीचर नंबर दे देगा आपको। तो अपेरेंट कैपेसिटी में अगर आप देखोगे तो 3.14 इंटू 10 हो जाएगा 31.4, ठीक है ना, इंटू ये देखो 5/2 इंटू 5/2 मतलब ये हो जाएगा 25/4। चलिए क्लियर है, ओके। चलो देखते हैं आप कैसे सॉल्व करेंगे इसको। तो देखो 31.4 को 25 से मल्टीप्लाई करोगे आपके पास लगभग आएगा 785, है ना। तो 785 डिवाइड बाय 4 अपन को और करना है। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं भैया कि हमारी जो अपेरेंट कैपेसिटी है वो है 785 divide by 4, which is also equal to on dividing कितना सर, सेवन वन जा सेवन, थर्टी एट, सेवन नाइन जा थर्टी सिक्स, ठीक है, ट्वेंटी फाइव सेवन सिक्स जा हो जाएगा कितना ट्वेंटी फोर, एक बचा तो one ninety six point two five centimetre cube. This is our apparent capacity जिसको हमने एसी के नाम से यहाँ पे लिखा था। क्या इतना करने पे हमारा काम हो जाएगा? नहीं सर, अभी तो हमें एक्चुअल कैपेसिटी निकालनी है। तो यहाँ पे आप इतने पार्ट अगर आपने कर लिया तो पहले इतने पार्ट का स्क्रीनशॉट ले लो। Done, all good to go. अब मैं यहाँ पे कर रहा हूँ प्लस, और यहाँ पे मैं क्या लिखूंगा कि now एक्चुअल कैपेसिटी, ये भी तो मुझे पता लगानी है। तो एक्चुअल कैपेसिटी वुड बी कितना? तो सर देखिए actual capacity would be apparent capacity जो है आपकी, apparent capacity minus apparent capacity जो हमारी आई है कैलकुलेट करके, उसमें से माइनस कर दूंगा मैं कितना, उसमें से माइनस कर दूंगा वो जो कि हमें दिख नहीं रहा था पर एग्जिस्ट कर रहा था, यानी एरिया ऑफ, सॉरी अपना हेमिस्फीयर का एरिया, थोड़ी हेमिस्फीयर का हो जाएगा ये वॉल्यूम, है ना। लिखा यहाँ पे वॉल्यूम ऑफ हेमिस्फीयर, हेमिस्फीयर। अब मैं शॉर्ट में लिख रहा हूँ, यहाँ पे हेमिस लिख दिया मैंने। क्या हेमिस्फेरिकल क्या है भैया? ये हेमिस्फेरिकल रेज्ड पोर्शन, ठीक है, माइनस हेमिस्फेरिकल रेज्ड पोर्शन। चलिए अब आगे कंटिन्यू करेंगे आप आगे, तो आप देखिएगा यहाँ पे भैया एक्चुअल कैपेसिटी कितनी हो जाएगी। भैया ये तो वही बात हो गई सर, दिखने में कुछ और और असल में कुछ और, मतलब फोटो में कुछ और एडिटिंग करने के बाद, है ना, और जब सामने फेस टू फेस मिले तो अपन मतलब यकीन ही नहीं हो रहा है कि ये कौन, ये वही इंसान है कि नहीं है। तो भैया सोशल मीडिया के ज़माने में ऐसा ही होता है, इसलिए भैया कृपया चित्र देखकर किसी चीज़ पे बिल्कुल आंख बंद करके विश्वास न कर लें, हमेशा उसको जब आप सामने देखें तो ही फिर उसके हिसाब से निर्णय लें। ये इन जनरल लाइफ में भी प्रैक्टिस अपनी बनाओ, चाहे आपको शॉपिंग कर रहे हो, चाहे फ्रेंड्स बना रहे हो, ठीक है। तो ये नहीं है कि जिसका फिजिकल प्रेजेंस अच्छा है ऑन सोशल मीडिया, जिसके फोटोज अच्छे आते हैं वो इंसान अच्छा होगा, ठीक है, ऐसा नहीं होता, ऐसा कोई कंपलसरी रूल नहीं है, बल्कि इंसान अच्छा होने की अदर क्वालिटीज़ होती हैं जो कि बहुत बार आपको वर्चुअली पता नहीं चलती, फेस टू फेस मिलने पे ही मालूम चलती है, ठीक है। क्लियर हो गया? चलो तो सर आपने अच्छा खासा ज्ञान भी दे दिया, अब भैया फ्री में तुम्हें मिलता ही रहता है, थोड़ा सा और ले लो। तो ये है भैया आपकी अपेरेंट कैपेसिटी थी 196.25 और जो माइनस करेंगे वो अपन करेंगे volume of hemispherical raised portion. तो हेमिस्फीयर का वॉल्यूम कितना होता है सर? वो होता है two by three pi r cube. और क्योंकि उन्होंने वहां पे एक छल कपट सॉर्ट ऑफ किया है, तो जो रेडियस आपका चल रहा था किसके लिए, सिलेंडर के लिए, वही हेमिस्फीयर के लिए चला, और वही हम रख देंगे फाइव बाई टू। तो चलिए इसको हम अगर आगे लेके जाएं तो ये हमारी एक्चुअल कैपेसिटी की कैलकुलेशन चल रही है, तो वो हो जाएगी, अगर आप देखोगे तो actual capacity is equals to 196.25 minus four two by three है ना, तो ये two by three as it is, pi की जगह आपको बोला गया है थ्री पॉइंट वन फोर यूज करने को, राइट, और रेडियस आपका है फाइव बाई टू, तो फाइव बाई टू का क्यूब बोला, मतलब आपको तीन बार लिखना पड़ेगा, तो five by two, five by two and five by two. कुछ वैल्यूज यहाँ पे कैंसिल होंगी, जैसे कि आपको दिख रहा है सबसे पहले कैंसिल हो जाएगा कौन, सबसे पहले सर कैंसिल हो जाएगा ये टू एंड दिस टू, देन आपने क्या कैंसिल करना है सर, और तो कुछ है नहीं। हाँ, 3.14 into five into five into five upon three into two into two, ये सारी चीजें आपको करनी पड़ेंगी। तो चलो इस पे अगर मैं बात करूं तो इधर तो 196.25 रहेगा, इधर हो जाएगा माइनस 3.14। अब अगर मैं 5 के क्यूब की बात करूं तो वो होता है 125, ठीक है, होल डिवाइड बाय यहाँ पे 3 इंटू टू टू जा होता है 4, तो 3 फोर जा हो जाएगा 12। ये कैलकुलेशन मेरे को करनी है। अब बताओ 3.14 को अगर मैं 125 से मल्टीप्लाई करूं तो कितना मिलेगा मुझे? तो सर 3.14 को यदि हम 125 से मल्टीप्लाई करें तो हमें मिलेगा 392.5, राइट है ना, बिल्कुल सर। तो अगर मैं उस कैलकुलेशन को आगे बढ़ाऊं तो मैं बोलूंगा यहाँ पे कि देखिए आपको मिलेगा 196.25 माइनस 392.5 डिवाइड बाय 12, ठीक है, this would be equal to, further अब इसको मैं सॉल्व करूं तो 196.25, अब 12 के टेबल से डिवाइड करना है। देखो 12 थ्री ज़ा थर्टी सिक्स है ना, कितना बच गया सर, वहां पे बच गया 62। 12 कितने ज़ा हो जाएगा सर, 36 है ना, 12 थ्री ज़ा कितना होता है सर, 36 होता है, तो यहाँ पे बचा कितना, 32 बचा, तो 12 टू ज़ा 24 हो जाएगा, है ना, 12 टू ज़ा 24। अब आपके पास कितना बचा, 8 बचा, 85, 85 मतलब यहाँ पे हो जाएगा 12 सिक्स ज़ा 22, 12 सेवन ज़ा होता है 84, तो 12 सेवन ज़ा 84, 1 बचा, तो उसके बाद आप राउंड ऑफ कर दो कि प्रोबेबली 32.71 हो जाएगा माइनस करने पे। तो फाइनली जो आपका आंसर आएगा दोनों को माइनस करने के बाद वो आएगा यहाँ पे कि therefore actual capacity, actual capacity is equal to, is equal to, आप माइनस करोगे आप 196.25 माइनस 32.71, थोड़े से कैरी भी करना पड़ेगा हमें यहाँ पे, तो 5 में से एक गया 4, 12 में से 7 गया तो 5, ठीक है, और 6 की जगह आ जाएगा 5, 5 में से 2 गया तो 3, और ये हो जाएगा one sixty three point, one sixty three point five four centimetre cube. ये हमारा फाइनल आंसर होना चाहिए कि फाइनली कैपेसिटी आ रही है one, one sixty three point five four. Clear है इतना, कोई दिक्कत तो नहीं, बड़ी आसानी से आपने कर लिया। हाँ जी सर, आंसर आपको मिल गया। यस सर, फाइनल आंसर आया 163.54 सेंटीमीटर क्यूब। अब एक बात का ध्यान रखना यहाँ पे कि ये अलग है भैया कैलकुलेशन, इसको अलग रखना, आपको कंफ्यूज नहीं करना है और ना होना है।
ये वाले पार्ट को इरेज कर दो। चलिए बहुत बढ़िया। और अगर आपको यहाँ पे एक और पार्टीशन करना है तो ये लीजिए, यूं कर लीजिए, ठीक है, ऑल गुड टू गो। चलिए ठीक है, क्लियर है बिल्कुल सर, चलो बहुत बढ़िया। स्क्रीनशॉट लेना चाहो तो एक बार पहले प्रीवियस वाले को देख लो, उसके बाद आप आगे बढ़ सकते हो। तो पहले ये वाला पार्ट आपने कंप्लीट किया, देन मूविंग अहेड आपने इधर पे अपना सवाल खत्म किया। Good to go, yes sir. चलिए वेरी गुड। एग्जाम्पल नंबर 7, देखो इसमें समस्याएं आती रहेंगी, सॉल्व करते रहेंगे अपन जब तक कि अपन का ये अच्छे से पूरा कॉन्सेप्ट डेवलप नहीं हो जाता कि करने क्या वाले हैं। A solid toy is in the form of hemisphere surmounted by a right circular cone. The height of the cone is 2 centimeter and the diameter of the base is 4. तो आपको यहाँ पे डायमीटर दिया है कितना सा, डायमीटर दिया है 4 और ये हाइट दी है आपको 2 सेंटीमीटर। डिटरमाइन द वॉल्यूम, आपको वॉल्यूम पता लगाना है पहली बात तो। चलिए कोई दिक्कत नहीं, हो जाएगा। If a right circular cylinder circumscribes the toy, मान लो आपने पैक करने के लिए एक राइट सर्कुलर सिलेंडर रखा है, find the difference in the volume of cylinder and the toy. चलिए आपको तीन चार चीजें करनी है। सबसे पहले यहाँ पे कोन का दिया है हाइट 4 और आपका यहाँ पे डायमीटर है, हाइट 2 है डायमीटर। तो यहाँ पे आप शुरू किससे करोगे, आप शुरू करोगे यहाँ पे सबसे पहले अपन बात करेंगे कि डायमीटर या dimensions of conical part, conical part of toy. तो सर उसका हाइट आपको दिया है 2 centimetre, h is equals to 2 centimetre, ठीक है। एंड जो आपका रेडियस है, डायमीटर है 4, तो रेडियस हो जाएगा इसका आधा, यानी वो भी है 2 सेंटीमीटर। चलिए उसके बाद हम यहाँ पे पता लगाएंगे आपके डायमेंशंस ऑफ हेमिस्फेरिकल पार्ट, ठीक है। हेमिस्फेरिकल पार्ट के क्या डायमेंशंस होंगे भैया? सर उसका तो हाइट वाइट कुछ दिया ही नहीं है, पर हेमिस्फेयर की हाइट कहाँ होती है? हेमिस्फेयर का तो कुल मिला के एक ही चीज होती है, वो है रेडियस। हेमिस्फेयर इस दुनिया का सबसे संतुष्ट शेप है, एक ही डायमेंशन है उसका रेडियस, उससे ही वो पूरा खेल खेलता है। तो सर क्योंकि कोन एग्जैक्टली ऊपर है हेमिस्फीयर के, तो प्रोबेबली दोनों का डायमीटर सेम है, इसीलिए उसका रेडियस भी सेम हो जाएगा, दैट इज 4 डिवाइड बाय 2, यानी 2 सेंटीमीटर आपका आ जाएगा यहाँ पे रेडियस। ये क्लियर हो गया? बिल्कुल सर। तो चलिए पहले हम निकालेंगे यहाँ पे वॉल्यूम ऑफ द टॉय, जो कि हमें देखो बोला गया है कि find the volume of the toy, तो पहले उसकी बात कर लेते हैं, उसके बाद ये बाहर वाले सिलेंडर पे चर्चा करेंगे। तो यहाँ पे हम कहेंगे भैया volume of toy Is equal to volume of toy is equals to volume of cone plus plus आपका यहाँ पे दूसरा कौन है, दूसरा है सर वॉल्यूम ऑफ हेमिस्फीयर। इन दोनों का वॉल्यूम ऐड करेंगे तब जाके आंसर आएगा। तो यहाँ पे हम लिख देंगे भैया देखो कि V is equal to यानी वॉल्यूम इज इक्वल्स टू कोन का वॉल्यूम होता है भैया यहाँ पे आप याद करोगे तो one by three pi r square h, ठीक है, प्लस इसका होता है two by three pi r cube. अब आपको यहाँ पे वैल्यूज रखनी है, देखो पाई की वैल्यू 3.14 बोली है तो वो हम रख के यहाँ पे सॉल्व कर देंगे, कोई बड़ी बात नहीं है। चलिए पहले वैल्यूज रखेंगे उसके बाद आगे की बात करेंगे अपन। तो सर यहाँ पे अगर हम वैल्यूज रखें तो v is equals to कितना वन बाय थ्री इंटू पाई की जगह ट्वेंटी टू बाय सेवन नहीं रखे हम कितना रखेंगे थ्री पॉइंट वन फोर रखेंगे। चलिए उसके बाद आपका रेडियस कितना हो जाएगा, तो सर रेडियस अगर हम यहाँ पे बात करें तो हमने लिखा था पहले ही टू स्क्वायर इंटू हाइट भी है आपकी टू है ना, और इस एक काम करो यहाँ पे जगह थोड़ी सी कम है तो इसकी जगह हम नए वाले पार्ट में शुरू करते हैं। तो v is equals to volume is equals to one by three है ना इंटू पाई की जगह three point one four r square यानी टू स्क्वायर एच की जगह पे टू, ठीक है, प्लस आपका two by three into three point one four और यहाँ पे कितना हो जाएगा सर आपका रेडियस है टू, तो ये हो जाएगा टू क्यूब। अब कुल मिला के यहाँ पे अगर आप बात करोगे तो देखो वॉल्यूम में आप क्या लिख सकते हो सर, एक तो डिनोमिनेटर का थ्री कॉमन ले लो, ऊपर से थ्री पॉइंट वन फोर कॉमन ले लो, ठीक है। एंड अगर आप यहाँ पे देखोगे ये है टू स्क्वायर इंटू टू, तो ये हो गया कुल मिला के टू क्यूब, इधर पे भी एक टू क्यूब है, तो मेरी यहाँ पे इच्छा है कि मैं एक टू क्यूब कॉमन ले लूं। अब जब मैंने वो कॉमन लिया, यहाँ से देखो थ्री आ गया, थ्री पॉइंट वन फोर आ गया, टू स्क्वायर आ गया, टू आ गया, क्योंकि ये पूरा टू क्यूब बन जाएगा, पूरा बाहर आ गया तो केवल वन बचेगा, प्लस यहाँ से नीचे का थ्री आ गया, थ्री पॉइंट वन फोर आ गया, टू क्यूब आ गया, एक टू यहाँ पे और बचेगा, ठीक है। तो v would be equal to यहाँ पे आप देखोगे three point one four into two cube is eight whole divide by three, और ये वन प्लस टू भी मिलके क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। तो प्रोबेबली ये जो हमने स्टेप लिया इससे हमें एडवांटेज क्या मिला, थ्री से थ्री हो गया कैंसिल और वॉल्यूम सिर्फ आएगा three point one four into eight, जो कि आप आसानी से कर सकते हो। अब आठ से मल्टीप्लाई, आठ चौके बत्तीस, दो यहाँ तीन ऊपर, एट वन जा एट, ठीक है, नाइन टेन इलेवन, एक यहाँ एक ऊपर, आठ तीन चौबीस, एक पच्चीस आएगा यहाँ पे, ट्वेंटी फाइव पॉइंट कितना बोला था मैंने सर, ये हो जाएगा वन टू सेंटीमीटर cube. तो ये जो 25.12 आया ये क्या है सर? ये हमारे उस टॉय का वॉल्यूम है जो कि हमें यहाँ पे निकालने को बोला गया था, ठीक है। अब बात किसकी आ जाती है, तो सर अगर हम यहाँ पे बात देखें, आपको फर्दर क्या निकालना है, फर्दर आपको बोल रहा है if a right circular cylinder circumscribes the toy, find the difference in the volume of cylinder and the toy. अगर इस टॉय को मान लो, मतलब सिनेरियो दे रहा हूं मैं कि अगर इस टॉय को एक सिलेंड्रिकल बॉक्स में, एक सिलेंड्रिकल शेप के आप कह सकते हो कवर में पैक करना है, तो अब आपको पता लगाना है कि भैया वो जो सिलेंड्रिकल बॉक्स या जो कवरिंग है उसका वॉल्यूम और टॉय के वॉल्यूम में कितना आपका यहाँ पे डिफरेंस है। तो पहली बात तो उसके डायमेंशंस पता होना चाहिए। तो सर चित्र के माध्यम से यदि हम यहाँ पे ऑब्जर्व करें तो वो जो सिलेंड्रिकल बॉक्स है वो एग्जैक्टली हमारे कोन को और हमारे हेमिस्फीयर को टच कर रहा है, ठीक है। मतलब जितना रेडियस हमारे इन सिलेंड्रिकल, हमारे कोनिकल एंड हेमिस्फेरिकल पार्ट का था, उतना ही रेडियस हमारे सिलेंडर का भी होगा, लेकिन इसकी हाइट भी नहीं पता है हमें। तो सर जो रेडियस यहाँ पे है वही रेडियस इधर पे भी होगा, तो ये हमारा टू हो गया। और इसके ऊपर मैं कोन की हाइट को जोड़ लेता हूं, क्योंकि अगर मैं ऊपर भी देखूं तो हमारा जो सिलेंडर है वो एग्जैक्टली सर नीचे जो अपना है वहां पे टच हो रहा है और ऊपर टॉप पे टच हो रहा है, तो जो हाइट इन दोनों की मिला के बनेगी वही हमारे सिलेंडर की बन जाएगी। तो ये रेडियस का टू, ये हाइट का टू मिलके हो गया चार। तो यहां पे अगर मैं लिखूं तो मैं यहां पे लिखूंगा कि भैया नाउ अब डायमेंशंस ऑफ सिलेंडर, क्योंकि भैया बिना डायमेंशन के तो कुछ काम हो नहीं सकता। डायमेंशन ऑफ सिलेंडर कितना हो जाएगा sir? H would be two plus two यानी four centimetre and your radius would be same as your other two, that is cone and hemisphere, तो that is four divide by two, यानी ये भी हो गया टू सेंटीमीटर। तो अब मैं क्या बोलूंगी इनको, देखो इतनी जानकारी अगर पता लगी गई है तो फटाफट से वॉल्यूम निकाल दो और काम को खत्म करो। तो एक हमने यहाँ पे पार्टीशन कर दिया, एक हमने यहाँ कर दिया कि भैया कुछ नई शुरुआत है, इस वाले में और पिछले वाले में फ़र्क है, मतलब ये एक नया अध्याय हमने शुरू किया है, ठीक है। चलिए अब अगर आपको सिलेंडर के डायमेंशन पता चल गए हैं तो क्या आप वॉल्यूम निकाल सकते हैं? बिल्कुल सर। तो यहाँ पे आप बोलेंगे कि वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर <clears throat> कितना होता है सिलेंडर का volume sir? Pi r square h, ठीक है, बिल्कुल ठीक है सर। तो यहाँ पे आप बोलोगे भैया V C volume of cylinder equals to pi की जगह लिखा आपने ट्वेंटी टू बाई सेवन ना थ्री पॉइंट वन फोर बोला, कितना बोला है सर? थ्री पॉइंट वन फोर यूज करने को बोला है, ठीक है भैया। तो आपने यहाँ पे लिखा थ्री पॉइंट वन फोर। अब आपका रेडियस हमने वहीं से निकाला है two square into h is four, तो ये वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर कितना हो जाएगा? तो सर ये हो जाएगा three point one four into two square is four into four. तो मुझे यहाँ पे क्या करना है, वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर के लिए थ्री पॉइंट वन फोर में सिक्सटीन मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। <clears throat> चलिए करिए मल्टीप्लाई, व्हाट इज 3.14 इंटू 16, देखो कितना आ रहा है। तो सर अगर मैं 3.14 इंटू 16 कर दूं तो वो हो जाएगा मेरे हिसाब से लगभग तो ऑलमोस्ट कितना सर 50.24 के बराबर। तो ये हो गया 50.24 सेंटीमीटर क्यूब। ये था वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर, ठीक है। अब यहाँ पे मैं ये V की जगह VT लिख रहा हूं, मतलब वॉल्यूम ऑफ आपका क्या कहते हैं उसको अपन अंग्रेजी में टॉय, ठीक है। तो ये वॉल्यूम ऑफ टॉय लिख दिया अपन ने, ठीक है। V की जगह VT लिख रहे हैं अब अपन उसको, ताकि कोई भी कंफ्यूजन ना हो कि वॉल्यूम ऑफ टॉय की बात हो रही है, ठीक है। ये क्लियर है। तो वॉल्यूम ऑफ टॉय आपको पता है 25.12, वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर आप पता लगा चुके हो कितना 50.24। क्या उनके बीच का डिफरेंस हम निकाल सकते हैं? बिल्कुल निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे कि भैया नाउ <clears throat> या फिर ऑल्सो, क्योंकि हमें खत्म करना है भैया सवाल को, तो हम बोलेंगे यहाँ पे कि also difference is equals to, difference is equals to volume of cylinder, क्योंकि वो बड़ा है, माइनस वॉल्यूम ऑफ टॉय। तो डिफरेंस जो आएगा हमारा कुल मिला के वो आएगा सर देखिए 25 नहीं, ये कितना है 50.124, तो ये आया 50.24 माइनस 24.12 है कितना, एक बार चेक करो भाई क्योंकि याद मुझे रहता नहीं सर, 24, 25.12 माफ कीजिएगा, देखा मैंने कहा था ना मुझे याद नहीं रहता, 25.12 है एग्जैक्टली आधा है इसका, है ना, कह सकते हो आप। तो डिफरेंस इक्वल्स टू कितना आ जाएगा, तो sir difference would be equals to 25.12 centimetre cube. चलिए बढ़िया है काम यहाँ पे, बिल्कुल सर आपने डिफरेंस निकाल के बताया कितना है सर, वो आया 25.12 और वही मेरा फाइनल आंसर होना यहाँ पे चाहिए। सेंटीमीटर क्यूब लिखना मत भूलना। शुरू हम कहाँ से करेंगे, शुरू यहाँ से करेंगे भैया, जहाँ पे हमने निकाला है हमारा सबसे पहले वॉल्यूम ऑफ टॉय, फिर उसके बाद निकाला है वॉल्यूम ऑफ ये what do you call it cylinder, फिर दोनों का निकाला है डिफरेंस, माइनस करके अपना आंसर आया 25.12 centimetre cube. Good to go, बिल्कुल सर। चलिए बहुत बढ़िया, स्क्रीन आप यहाँ पे देख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लिया होगा आप। यहाँ पे हम शुरू कर रहे हैं अब हमारी एक्सरसाइज। तो कुछ अच्छे अच्छे क्वेश्चन जहाँ पे आपको बहुत सारा दिमाग लगाना पड़ेगा वो हम यहाँ पे अटेम्प्ट करेंगे। अब तक हमने जो एग्जाम्पल्स किए उसमें फिर भी डायग्राम्स की हेल्प थी, लेकिन यहाँ पे बहुत जगह पे डायग्राम आपको खुद ही बनाना पड़ेगा। चलो मामले को शुरू करते हैं भैया। देखो मामला कुछ ऐसा है, मुश्किल है लेकिन असंभव नहीं है। पहला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, A solid is in the shape of cone standing on a hemisphere. Cone standing on a hemisphere, नीचे ऊपर कोन है नीचे हेमिस्फीयर है, with both their radii being equal to 1 centimeter. Radius आपका 1 और height of the cone is equals to radius. तो height of the cone is equal to radius माने वो भी कितनी है 1. Find the volume. अब इन टर्म्स ऑफ पाई, मतलब आपको पाई की वैल्यू रखनी नहीं है, तो पहले लिखा आपने यहाँ पे डायमेंशंस ऑफ हेमिस्फेरिकल पार्ट, तो डायमेंशंस ऑफ हेमिस पार्ट लिख रहा हूं मैं, हेमिस्फेरिकल को शॉर्ट में लिख दिया मैंने ना, हेमिस्फेरिकल पार्ट कितना, तो सर उसका रेडियस ही पता चाहिए करना होता है हमें, तो आप बोलोगे यहाँ पे is r equals to one centimetre. चलिए बहुत बढ़िया। अब इसके बाद सेकेंड चीज जो मुझे पता होनी चाहिए वो है डायमेंशंस ऑफ कोनिकल पार्ट। तो डायमेंशंस ऑफ कोनिकल पार्ट क्या कहते हो कितना होगा? अरे सर घर से थोड़ी लेके आना है कि कितना होगा, जितना दिया होगा उतना होगा। तो radius equal to one centimetre है, ये उन्होंने पहले ही बोल दिया है। और हाइट के मामले में क्या बोल चुके हैं वो कि height is equal to radius, तो h is also equal to one centimetre. चलिए गुड टू गो, बिल्कुल सर। अब यहाँ पे आपको निकालना है वॉल्यूम, तो आप यहाँ पे क्या बोलोगे, now volume is equals to, now volume of object क्या है भैया यहाँ पे, वॉल्यूम ऑफ सॉलिड। आपने लिखा volume of solid is equals to, आपके दो पार्ट है, एक है आपका कोन, तो volume of cone plus plus volume of second क्या है सर, सेकंड यहाँ पे हमारे हाथ में आ रहा है हेमिस्फीयर। तो चलिए ये हो गया हेमिस्फीयर। तो volume of cone plus volume of hemisphere आपको करना पड़ेगा। शॉर्ट में वॉल्यूम ऑफ सॉलिड को वी एस लिख रहा हूं मैं, ठीक है। <clears throat> कोन का वॉल्यूम होता है कितना, one by three pi r square h. आपको पाई की वैल्यू नहीं रखनी है, सवाल में साफ साफ लिखा है तो उसको भूलना मत। और कोन का हो जाएगा two by three pi r cube. अब यहाँ पे देखो वैल्यू को अपन को सब्स्टिट्यूट करना पड़ेगा, तो जब हम सब्स्टिट्यूट करेंगे तो वॉल्यूम ऑफ सॉलिड आएगा हमारे पास one by three into pi as it is, r square, radius कितना है सर, रेडियस है वन, तो वन स्क्वायर, हाइट भी है वन, प्लस यहाँ पे two by three pi into r cube मतलब वन क्यूब। चलिए अब वन से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो कुल मिला के आसान काम ही है, तो वॉल्यूम ऑफ सॉलिड हो जाएगा यहाँ पे देखोगे one by three pi plus यहाँ पे टू बाई थ्री पाई। अब अगर मैं एक समझदार व्यक्ति हूं तो क्या करूंगा सर, यहाँ पे वॉल्यूम ऑफ सॉलिड निकालने के लिए ये जो one by three and two by three, इसमें से three one by three common ले लूंगा, ठीक है, या पाई कॉमन ले लो, बात बराबर ही है। पाई जब आपने कॉमन लिया तो ये हो जाएगा one by three plus two by three. Simple गणित, जब दोनों का डिनोमिनेटर सेम है तो एडिशन में कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए, तो ये हो जाएगा अंदर अगर आप देखो तो one plus two by three. अब आप में से कुछ लोग बोलोगे कि अरे सर ये तो सब कुछ कैंसिल आउट हो रहा है, बिल्कुल ठीक कहा आपने। So pi into three by three which is equals to pi centimetre cube. तो आंसर कितना आ रहा है मेरा सर, मेरा आंसर आ रहा है यहाँ पे अगर मैं देखूं तो वो आ रहा है pi centimetre cube. Any problem so far? जरा सी भी नहीं सर, कोई दिक्कत नहीं सर, आसानी से आंसर आ गया आपका। कितना आया, पाई सेंटीमीटर क्यूब आ गया। और वही हमारा यहाँ पे कैलकुलेशन के मुकाबले में इजी क्वेश्चन था, लेकिन ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में आए इसके चांसेस तो कम ही है, आपको भी समझ में आता है, ठीक है। चलो स्क्रीनशॉट ले लिया आपने, फर्स्ट क्वेश्चन समाप्त अपना।
Moving to second question. तो यहाँ पे रेशल है, एक इंजीनियरिंग की स्टूडेंट है, बताओ इंजीनियरिंग की स्टूडेंट हो गए 10वीं के बच्चों से हेल्प ले रही, क्या ही है मतलब, ये कोई बात हुई। Has was asked to make a model shaped like a cylinder with two cones attached at its two ends, ठीक है, by using a thin aluminium sheet. The diameter of the model is 3 centimeter. Diameter कितना है भैया? सर डायमीटर है 3, तो रेडियस कितना हो जाएगा 3/2। और ये मॉडल का है, मतलब जितने भी एलिमेंट्स हैं सिलेंडर का भी सेम रहेगा, कोन का भी सेम रहेगा, क्योंकि पूरे मॉडल का है। एंड इट्स लेंथ इज 12 सेंटीमीटर, ठीक है भैया। If the each cone has height of 2 centimetre, तो ये देखो लेंथ पूरे शेप की है, पूरे आपके सॉलिड की है, क्या बोला अपन ने यहाँ पे, है ना, मॉडल की है, तो ये लेंथ पूरे मॉडल की है और उसमें से सिलेंड्रिकल पार्ट की आपको फिर निकालनी पड़ेगी क्योंकि आपको कोनिकल वाले की दी गई है। Find the volume of the of the air conditioned in the model that Rachel made. Assume that the outer inner dimension of the model would be nearly the same. ठीक है, तो हमें यही डायमेंशन लेने हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे बात करेंगे भैया डायमेंशंस ऑफ सिलेंड्रिकल पार्ट। तो भैया क्या क्या होता है सर, दो तीन होते हैं। एक तो होता है आपका रेडियस जो पूरे मॉडल का ही है, कितना, थ्री बाय टू सेंटीमीटर, ठीक है। दूसरा होना चाहिए आपका यहाँ पे हाइट, तो पूरे मॉडल की हाइट है 12, उसमें से आपको किसकी हाइट हटानी पड़ेगी, आपको कोन की हाइट हटानी पड़ेगी। तो दो कोन है तो दोनों की दो दो सेंटीमीटर हटा दो, तो आंसर आ जाएगा 8 सेंटीमीटर। चलिए ये तो क्लियर हो गया। अब बात आती है इसके सेकेंड पार्ट की, जहां पे हम निकालेंगे और डिस्कस करेंगे यहाँ पे डायमेंशंस ऑफ कोनिकल पार्ट। अब एग्जैक्टली सिमिलर लग रहे हैं दोनों जगह पे, तो एक ही का निकालेंगे, उसी से हमारा काम हो जाना चाहिए, इसमें कुछ खास दिक्कत नहीं आनी चाहिए। तो अगर मैं यहाँ पे कोनिकल पार्ट की बात करूं तो उसका रेडियस सेम ही होगा क्योंकि पूरे मॉडल का सेम है, दैट इज थ्री बाय टू सेंटीमीटर, ठीक है। और रहा सवाल इसकी हाइट का, तो वो भी साफ साफ दी गई है कि वो है 2 सेंटीमीटर, ठीक है। अब आ जाते हैं इसके मेन पार्ट पे कि भैया वॉल्यूम ऑफ मॉडल, क्योंकि जितना वॉल्यूम होगा मॉडल का उतना ही आपका एयर कंडीशन होगा, है ना, कि उसके अंदर कितनी एयर है। चलिए ठीक है, तो यहाँ पे हम क्या बात करेंगे सर, वॉल्यूम ऑफ मॉडल में हो जाएगा सबसे पहले तो आपका volume of cylinder plus plus two into आपका वॉल्यूम ऑफ कोन, क्योंकि दो है ना वहां पे कोन दोनों एंड पे, तो डबल करना पड़ेगा आपको। अब वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर का फॉर्मूला सर याद है, बिल्कुल याद है, तो यहाँ पे निकाल दो। तो सर हम यहाँ पे लिख रहे हैं V M, volume of model equals to pi r square h plus two into one by three pi r square h.
ठीक है, चलिए टेकिंग दिस फर्दर, तो यहाँ पे आप बोलोगे भैया volume of model is equals to pi r square h, मतलब कुछ दिया तो नहीं है पाई की वैल्यू, तो आप 22 बाई सेवन यूज कर लो, अन्यथा दी होती तो 3.14 यूज करते। रेडियस कितना है सर? रेडियस हमने यहाँ पे बोल दिया थ्री बाई टू, तो ये भी three by two into three by two. Height कितनी बोली सर? हाइट है आठ, प्लस यहाँ पे आया वन बाय थ्री इंटू पाई की जगह ट्वेंटी टू बाई सेवन, अब आर स्क्वायर तो यहाँ भी three by two into three by two, और आपका एच कितना हो जाएगा, हाइट कितनी हो जाएगी सर यहाँ पे देखें तो सर हाइट यहाँ पे उन्होंने दी है टू, तो लेकिन ये two into one by three है ना, यहाँ पे एक इंटू टू ये कर दिया मैंने और एक बाहर का टू और, तो टू बाय थ्री हो गया। वैसे वन बाय थ्री था लेकिन two into one by three मतलब टू बाय थ्री हो गया, है ना। अब कुछ वैल्यूज कैंसिल हो सकती हैं, कुछ कॉमन निकल सकती हैं, तो वो आपको सूझबूझ के साथ करना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमने लिखा भैया देखो volume of model equals to, मैंने ट्वेंटी टू बाय सेवन को बाहर निकाल दिया, वो कॉमन है, और मैंने three by two into three by two को बाहर निकाल दिया, मतलब नाइन बाय फोर को बाहर निकाल दिया। थ्री थ्री ज़ा नाइन, टू टू ज़ा फोर, यहाँ से ये ट्वेंटी टू बाय सेवन आ गया, ये थ्री बाय टू आ गया, ये थ्री बाय टू आ गया, केवल एट बचा, तो यहाँ पे आपने लिखा एट प्लस यहाँ से टू बाय थ्री अभी बचा है, ठीक है, ट्वेंटी टू बाय सेवन आ गया, थ्री बाय टू आ गया, थ्री बाय टू आ गया, और एक इंटू टू बचा है। चलिए अब भैया सॉल्व तो आपको पूरा ही करना पड़ेगा, पहले काम करो बीच में एक पार्टीशन डाल दो, वरना कंफ्यूजन होगा कि भैया किसकी बात चल रही है, क्या सॉल्व हो रहा है, कैसे हो रहा है, कहाँ हो रहा है, ठीक है ना। चलिए टेकिंग दिस फर्दर, तो volume of the model equals to twenty two by seven into nine by four. अभी कुछ भी कैलकुलेशन मत करो, क्या पता चीजें कैंसिल हो जाए। यहाँ पे आप देखोगे तो ये कितना हो जाएगा सर, आठ तिया हो जाएगा चौबीस प्लस टू टू सा हो जाएगा four whole divide by three, right, है ना, टू टू ज़ा फोर, ये यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई हुआ तो चौबीस प्लस चार हो गया अट्ठाईस। तो अब आप वॉल्यूम ऑफ मॉडल निकालने के लिए यहाँ पे देखो हमारे कैलकुलेशंस हमारे काम आ रहे हैं, into nine by four into ये हो गया ट्वेंटी एट, ये होल डिवाइड बाय थ्री। अब सेवन फोर जा कितना होता है सर, सेवन फोर जा होता है ट्वेंटी एट, तो सेवन फोर जा ट्वेंटी एट कैंसिल, थ्री से नाइन कैंसिल, केवल थ्री बचा। ट्वेंटी टू इंटू थ्री किया तो आंसर आएगा sixty six centimetre cube. Is this clear? क्या यहाँ तक कोई दिक्कत जरा सी भी नहीं सर? सिक्सटी सिक्स सेंटीमीटर क्यूब हमारा आंसर आया, कोई दिक्कत नहीं आई, बिल्कुल सही आंसर है, विक्ट्री का निशान है ये, मतलब जीत गए हम इस सवाल को सॉल्व करके, ठीक है। स्क्रीनशॉट आप लेना चाहें तो एक बार देख लीजिए। कैलकुलेशंस पे विशेष ध्यान देना है। देखो मैंने जानबूझ के इन सबको इंडिविजुअली सॉल्व नहीं किया, कॉमन खींच लिया क्योंकि मुझे लग रहा था शायद मैं कॉमन खींच लूंगा तो चीजें कैंसिल हो जाएंगी, अदरवाइज ये कैलकुलेशन थोड़ी सी टफ होती अब अगर आप चीजों को कैंसिल करते हुए चलते तो, ठीक है। फिर एलसीएम लेना पड़ता, फिर डिवाइड करना पड़ता, फिर जाके आंसर आता, पर यहाँ पे एक ही बार में पूरा काम हो गया। और ये जो आपकी कला है ये आपको प्रैक्टिस से ही आएगी, जितने ज्यादा क्वेश्चंस प्रैक्टिस करोगे उतना आपको सेंस डेवलप होगा कि कहाँ पे कौन सी कैलकुलेशन करके हम अपना टाइम बचा सकते हैं। स्क्रीनशॉट डन, इजी क्वेश्चन था, एक ही बार में हमारा हो गया। चलिए बहुत बढ़िया, now let's move to our next question. चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री अपन यहाँ पे शुरू करते हैं। भैया एकदम बढ़िया क्वेश्चन है, गुलाब जामुन की बात यहाँ पे हो रही है। तो एक गुलाब जामुन जिसमें थर्टी परसेंट उसकी कैपेसिटी का शुगर सिरप है, मतलब इसको ऐसे समझो कि देखो ये जितने मिठाइयाँ होती हैं ना, जैसे गुलाब जामुन हो गया या फिर जो रसगुल्ला हो गया, इनको बनाया ऐसे जाता है कि इनके अंदर एयर फिल्ड होती है, है ना। और उसके बाद फिर जब आप इनको मिठाई, इनको चाशनी के अंदर डालते हैं तो वो चाशनी उस एयर का स्पेस ले लेती है। इसलिए आप देखोगे जब आप रसगुल्ले को किसी को बहुत ज़्यादा प्रेस करते हो तो वो पूरी चाशनी बाहर आ जाती है, है ना। गुलाब जामुन में इतना वो सॉफ्टपना नहीं होता है क्योंकि उसका वो बनाने का तरीका थोड़ा अलग होता है, पर कॉन्सेप्ट लगभग वही है। <coughs> ठीक है, अब यहाँ पे देखो, sorry, find approximately how much syrup would be found in 45 gulab jamun. अगर 45 गुलाब जामुन है तो उसमें कितना शुगर सिरप होगा ये आपको पता लगाना है। अगर हर एक में 30 परसेंट, हर एक के वॉल्यूम का 30 परसेंट होता है, सबसे पहले हमें क्या पता होना चाहिए कि वॉल्यूम कितना है, और वो कैसे पता लगेगा, तो वहां पे उन्होंने शेप दे के रखी, वॉल्यूम हमें पता लगाना पड़ेगा। शेप कैसा है, cylinder with two hemispherical ends, जिनकी लेंथ यहाँ पे आपको दी है। <coughs> चलिए अब यहाँ पे हमें देख लिया है हमने चित्र, तो हम ये वाले सेंटेंस को हटा देते हैं कि भैया ये वाला फिगर देख लीजिए आप, तो इसकी हमें कोई ज़रूरत नहीं है। इनफैक्ट ये चित्र भी आपने देख लिया तो मैं चित्र को भी गायब ही कर देता हूँ क्योंकि इसकी भी कुछ खास ज़रूरत मुझे है नहीं यहाँ पे, बल्कि ये वाला स्पेस हम कैलकुलेशंस के लिए यूज कर लेंगे। क्या बोलते हो, है कि नहीं? चलो तब तक डायमेंशन बताओ मुझे, जब तक मैं इसका पूरा कवर अप कर रहा हूँ। तो सर डायमेंशन हमारे हो जाएंगे, देखिए डायमीटर है 2.8, तो यहाँ से निकाल लेंगे हम रेडियस। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे क्या लिखूंगा भैया, डायमेंशंस ऑफ कौन सा, तो सर यहाँ पे हम लिख रहे हैं भैया देखिए कि सबसे पहले आप बोल रहे हैं dimensions of cylindrical part, cylindrical part कितने होंगे भैया, सिलेंड्रिकल पार्ट का डायमेंशन क्या होगा, तो सर रेडियस यहाँ पे हो जाएगा डायमीटर का आधा, that is 2.8 divide by 2, that is 1.4 centimetre. ठीक है, अब लेंथ किसकी है, ये पूरे गुलाब जामुन की है, क्योंकि स्पेसिफाई नहीं किया तो हमें पूरे की ही माननी पड़ेगी। तो लेंथ आप यहाँ पे निकालोगे, यहाँ पे हाइट निकालोगे, तो हाइट ये पांच नहीं यूज होगी क्योंकि ये तो पूरे की है, लेकिन इसमें से क्या माइनस हो जाएगा सर, दो हेमिस्फेरिकल एंड के दो रेडियस, तो माने यहाँ पे आप माइनस करोगे 1.4 माइनस 1.4, या ऐसा कर सकते हो आप यहाँ पे अगर यहाँ पे हम लिखेंगे तो ये हो जाएगा five minus one point four minus one point four, that is रफली फाइव माइनस कितना हो जाएगा सर, ये हो जाएगा two point eight which is equals to कितना, तो सर वो हो जाएगा टू पॉइंट टू सेंटीमीटर की मिलीमीटर क्या है सर, सेंटीमीटर। ये देखो ऐसा कुछ है ये कि ये अपना हो गया सिलेंड्रिकल पार्ट, ठीक है। अब यहाँ पे सिलेंड्रिकल पार्ट अच्छे से बनाना पड़ेगा हमें, तो हमारा सिलेंड्रिकल पार्ट हो गया है ना। अब ये हो जाएगा कुछ इस प्रकार, ठीक है, all good to go. And then दो आपके यहाँ पे हेमिस्फेरिकल एंड हैं, एक इस तरफ और एक इस तरफ। इन तीनों को जब हम जोड़ देंगे तब हमारा एक पूरा गुलाब जामुन कुछ इस प्रकार बन रहा होगा रफली, है ना। ये आपको अंडरस्टैंडिंग डेवलप करनी है। पूरे की हाइट थी पांच, ठीक है, उसमें से हमने दो, एक रेडियस इधर कम कर दिया, एक उधर कम कर दिया, तो अब हाइट हो गई टू पॉइंट टू। अब इसके बाद आ जाएगा डायमेंशंस ऑफ हेमिस्फेरिकल पार्ट, वो तो आपको पता ही है, उसमें केवल रेडियस का रोल रहता है, तो dimension of hemispherical part would be how much, तो उसमें सबसे रेडियस रहता है r is equals to two point eight जो आपका टोटल था होल डिवाइड बाय टू, यानी वन पॉइंट फोर सेंटीमीटर, ठीक है। अब यहाँ पे आप क्या बोलोगे सर, सबसे पहले तो एक पार्टीशन ड्रॉ कर लेते हैं ताकि कोई कंफ्यूजन ना हो। एक इधर और एक मैंने यहाँ ड्रॉ कर दिया। चलिए अब बात क्या होगी यहाँ पे, तो सर बात कुछ ऐसी होगी भैया, क्या बोलोगे, वॉल्यूम ऑफ गुलाब जामुन जी, क्या गुलाब जामुन जी जे, ठीक है, is equals to volume of cylinder plus, इसमें क्या ऐड हो जाएगा सर, इसमें प्लस हो जाएगा आपका two into volume of hemisphere, ठीक है, ये क्लियर है बिल्कुल सर। यहाँ पे plus two into volume of hemisphere. अब ये देखना, तो आपने यहाँ पे वॉल्यूम ऑफ जी जे मैंने लिख दिया equals to pi r square h plus two into एक का वॉल्यूम होता है two by three pi r cube. अब आप रख दीजिए यहाँ पे वॉल आपकी वैल्यूज, जिससे आपका यहाँ पे कैलकुलेशन हो जाएगा परफेक्ट। तो V G J gulab jamun is equals to one by three, pi की जगह हमें कुछ बोला गया है क्या, नहीं, तो हम ट्वेंटी टू बाई सेवन रख लेते हैं। <clears throat> रेडियस कितना आ रहा है सर, रेडियस आ रहा है one point four, so one point four into one point four, ठीक है। एक मिनट, वन बाय थ्री को लिख दिया मैंने, भैया सिलेंडर है ना, तो ये वन बाय थ्री थोड़ी आएगा। अरे ये क्या हो गया, ये तो घमासान हो गया। एक मिनट रुकिए भैया, आप भी वापस आ जाइए, कौन कौन कहाँ कहाँ गया था, एक मिनट रुक जाइए, इसको हम करेक्ट कर देते हैं ताकि कोई कंफ्यूजन ना हो।
ठीक है, चलो one by three pi r cube, इतना करेक्ट है बिल्कुल सर। चलिए बहुत बढ़िया, <clears throat> ये हम कर लेते हैं। अब इसको वापस से एक शुरुआत दे देते हैं, तुम भैया पहले ठीक हो जाओ। चलो <clears throat> अब बात यहाँ पे क्या कह रहे थे हम, तो सर ये आप कहोगे भैया देखिए कि volume of gulab jamun is equals to pi r square h यानी twenty two by seven into r square यानी one point four into one point four, h की जगह पे आ जाएगा two point two plus two into two by three हो जाएगा फोर बाय थ्री, पाई की जगह ट्वेंटी टू बाय सेवन और यहाँ पे आप करोगे one point four into one point four मतलब पावर थ्री करना पड़ेगा आपको, है ना, क्योंकि क्यूब करना है। अब एक बात समझना यहाँ पे क्या क्या कॉमन आ सकता है और वो मैं क्यों करूंगा, ताकि मेरे कैलकुलेशन थोड़े से इजी हो जाए। भैया मेहनत करने से वैसे अपन को डर लगता है, तुम्हें पता ही है। तो twenty two by seven into one point four दो बार है, चलिए तो आपने यहाँ पे निकाला one point four into one point four, ये दो बार आ गया आपका, ठीक है, इतना तो क्लियर हो गया। अब अंदर ब्रैकेट के क्या बचेगा वो भी हम लिख लेते हैं। तो सर यहाँ पे आपने ट्वेंटी टू बाई सेवन खींच लिया, वन पॉइंट फोर दो बार खींच लिया, एक बचेगा टू पॉइंट टू प्लस इधर पे एक बचेगा फोर बाय थ्री और ये हो जाएगा इंटू वन पॉइंट फोर। जहां सवाल आसान होगा वहां पे कैलकुलेशन में थोड़ा सा कॉम्प्लेक्सिटी आ जाएगी, तो उतना तो आपको हमेशा ही करना पड़ेगा, ध्यान रखना पड़ेगा, ठीक है। चलिए जो जो वैल्यू कैंसिल हो रही है उसे कैंसिल करते चलो, बाकी मल्टीप्लाई करते चलो। अब जैसे सेवन और one point four multi cancel out हो जाएंगे तो आपको कितना मिलेगा, तो सर सेवन से कैंसिल करेंगे तो ये हो जाएगा लगभग जीरो पॉइंट टू, बाकी तो कैंसिल नहीं हो रहा है, ठीक है। वन पॉइंट फोर थ्री से मल्टीप्लाई होगा क्या, डिवाइड होगा क्या, नहीं सर वो भी कैंसिल आउट नहीं होगा, तो उसको हमें मल्टीप्लाई करके फिर डिवाइड करना पड़ेगा। तो थोड़ी मेहनत है पर कोई बात नहीं, अपन कर लेंगे। तो वॉल्यूम ऑफ आपका यहाँ पे लिखा आपने gulab jamun is equals to twenty two into zero point two into one point four, ये हो गया ऊपर। नीचे एक अभी टू पॉइंट टू चल रहा है plus what is four into one point four, sir लगभग हो जाएगा फोर फोर सिक्सटीन, एक कैरी, फोर वन ज़ा फोर, फाइव फिफ्टी सिक्स, फाइव पॉइंट सिक्स मतलब है ना, एक बार चेक कर लो दोबारा। हाँ जी सर, तो जाएगा five point six divide by three. चलिए अब ये कैलकुलेशन करते चलो, तो वॉल्यूम ऑफ गुलाब जामुन आपको यहाँ पे कितना मिलना चाहिए सर, twenty two into zero point two कर देंगे तो ये हो जाएगा लगभग four point four into one point four. Twenty two into two किया तो फोर्टी फोर, पॉइंट लगाना था तो ये होगा फोर पॉइंट फोर, ठीक है। और इधर आया ब्रैकेट के अंदर two point two plus five point six divide by three, sir ये कर देते हैं तो थोड़ा हमारा फ्रैक्शन हट जाएगा सर, थ्री वन जा थ्री, ट्वेंटी सिक्स बचा आपके पास, तो लगभग आ जाएगा वो थ्री एट हज़ार ट्वेंटी फोर, टू बचा तो एट सिक्स, तो वन पॉइंट एट सिक्स कर लो या वन पॉइंट एट कर लो, कोई दिक्कत नहीं है। <clears throat> इतना राउंड ऑफ तो करना ही पड़ेगा, अब कहाँ से हम लाएंगे एग्जैक्ट वैल्यू, ठीक है। चलो तो ये हमारा वॉल्यूम ऑफ गुलाब जामुन का एक और स्टेप आ जाएगा, 4.4 इंटू 1.4 इंटू लगभग अगर मल्टीप्लाई करें तो ये हो जाएगा, देखो 8 और 2 10, 2 और 1 3 4। चलिए इनको मल्टीप्लाई करके प्रोबेबली हम अपने आंसर तक काफी हद तक पहुंच जाएंगे, ठीक है। कोई दिक्कत तो नहीं है सर? बिल्कुल नहीं, यहाँ तक तो आराम से हो जाएगा हमारा काम, ठीक है। तो चलिए हम यहाँ पे कैलकुलेशंस पे अगर ध्यान दें तो 4.4 इंटू करना है हमें कितना सर, 1.4 इंटू हमें करना पड़ेगा 4, तो 4.4 इंटू 1.4 करेंगे तो 16 पॉइंट समथिंग आएगा, फिर इंटू 4 कर देंगे तो 24.64 आएगा। क्या कहते हो? बिल्कुल सर 24.64 आएगा। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं अपने आंसर में 24.64 सेंटीमीटर क्यूब। ये हमारा आ रहा है एक गुलाब जामुन का वॉल्यूम। क्या एक गुलाब जामुन के वॉल्यूम से हमारा काम हो जाएगा? नहीं सर, हमें तो अभी बहुत कुछ निकालना है। ऐसे 45 हैं और उनका 30% करेंगे तब हमें शुगर सिरप मिलेगा। तो ये दोनों कैलकुलेशन प्रोबेबली हम एक ही उसमें कर लेंगे, लेकिन उसके लिए भी हमें ब्लैंक स्क्रीन की सहायता तो लगेगी ही लगेगी। तो यहाँ पे हम बोल देते हैं कि आ, क्या बोलते हैं उसको, हमें क्या पता लगाना है सवाल में, देखना एक बार। सर सवाल में शुगर सिरप का क्या बताना है, quantity, how much syrup, syrup, ठीक है। तो यहाँ पे आप कहोगे भैया quantity of syrup would be equal to कितना आया था हमारा वॉल्यूम सर, वो आया था 24.64, तो 24.64 इंटू ये इसका 30% करेंगे तो एक में कितना होगा ये पता चलेगा, और फिर उसका 45 करेंगे इसे मल्टीप्लाई, क्योंकि 45 गुलाब जामुन है तो हमें हमारा एंड रिजल्ट मिल जाएगा। तो यहाँ पे सबसे पहले तो भैया 0 से 0 कैंसिल, ठीक है। उसके बाद 45 तो होता है 5 नाइन ज़ा 45, 5 टू ज़ा 10, ये भी क्लियर है। 2 और ये 24.64 हो जाएंगे डिवाइड, तो ये हो जाएगा देखो 2 वन ज़ा 2, 2 टू ज़ा 4, 2 थ्री ज़ा 6 और 2 टू ज़ा 4, 12.32 इंटू नाइन थ्री ज़ा हो जाएगा 27। ये एक फाइनल मल्टीप्लीकेशन मुझे करना है रफली, ठीक है। और इतना करने पे मुझे कितना मिलेगा, तो सर जब मैं इसको मल्टीप्लाई करूंगा, थोड़ा सा मुश्किल है कैलकुलेशन, लेकिन अब करने तो पड़ेंगे ही, तो हमारा आंसर आना चाहिए, कितना आना चाहिए सर, आंसर लगभग हमारा आना चाहिए, यहाँ पे आप देखोगे तो इनको मल्टीप्लाई करने पे 332 पॉइंट कितना, तो सर ये हो जाएगा 332 पॉइंट, तो यहाँ पे लिख देते हैं 332.64 सेंटीमीटर क्यूब। अब ये अगर आप <clears throat> कंपेयर करोगे आपके टेक्स्ट बुक के आंसर से तो वहां पे आ रहा है 338। उसका रीजन ये है कि मैंने वो जो अपन कैलकुलेशन कर रहे थे 1.8 लिया था, अगर आप उसको 1.8 की जगह 1.86 लोगे तो ये 24 की जगह आ जाएगा। इट, इट वुड बी, अगर मैं आपको यहाँ पे अल्टरनेट बताऊं तो वो 24 की जगह पता है कितना आएगा, वो आएगा 25 point something. So if I take exact values, if I take exact value तो वो हो जाएगा, यहाँ पे आप देखो क्वांटिटी ऑफ सिरप, मैं यहाँ पे एक और बार कर देता हूँ, ठीक है, तो वो हो जाएगा 25.00096 आ रहा है, मैं 25 रफली ले रहा हूँ, ठीक है। तो अगर आप उसको राउंड फिगर लेंगे आप 25 into thirty upon hundred into forty five, तो आपका एक अलग तरीके से सॉल्व होगा। इसको अगर आप सॉल्व करोगे अब तो 25 और 100 कैंसिल होके यहाँ पे आ जाएगा 4। फर्दर निकालोगे तो ये हो जाएगा 30 into forty five divide by four. Now thirty divide by four करोगे तो आपको मिलेगा seven point five. Seven point five into forty five कर दोगे तो आपको रफली मिलना चाहिए, if I am not wrong करके देखो कितना आ रहा है सर, पैंतालीस इंटू सेवन फाइव, पाँच पाँच पच्चीस, पाँच यहाँ दो ऊपर, पाँच चौक बीस, दो बाईस, सात पंजे पैंतीस, पाँच यहाँ तीन ऊपर, seven four twenty eight, twenty nine, thirty, thirty one. तो ये हो गया देखो पाँच, पाँच और दो सात, दो और एक तीन, तीन। अब आप यहाँ पे करोगे डेसिमल लगाओगे तो वो आएगा three thirty seven point five centimetre cube, which is almost close to 338, ठीक है ना। तो वहां पे आप देखोगे अगर डिफरेंस कितना लिया मैंने, डिफरेंस लिया हार्डली 1.86 का, 0.06 का डिफरेंस था, पर आंसर में काफी बड़ा गैप आ जाएगा। तो आप ध्यान रखना कैलकुलेशन करते समय वन दो डेसिमल प्लेस तक जाने की एक हैबिट बनाओ, ताकि आपका calculation almost near to your perfect answer आ जाए, ठीक है। अब आप इसको 25.00096 जो है, अगर आप, मैं अगर आपको ईमानदारी से बताऊं कि कैलकुलेटर में जो वैल्यू आती है उसमें रखोगे तो आपका यहाँ 338 आ जाएगा, पर that is something which is not possible in examination, है ना, जो कि इतना परफेक्ट मल्टीप्लीकेशन एंड एडिशन कर पाना बहुत मुश्किल टास्क हो जाएगा। तो आप ध्यान रखना कि आपको कैलकुलेशन में किस लिमिट तक चीज़ों को सॉल्व करना है। तो स्क्रीनशॉट आप ले लो यहाँ पे इजीली, हमारा क्वेश्चन हो गया, गुड टू गो है। Moving ahead to our next question, that is question number 4। अब देखो क्या कह रहा है सवाल हमसे यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर 4 अपना यहाँ पे कह रहा है अपन से कि एक पेन स्टैंड बनाया है उनने वुड का, ठीक है। चलो भैया ये बात हमने हाईलाइट कर ली यहाँ पे कि एक पेन स्टैंड है कौन सा, वुड का है, ठीक है। तो पेन स्टैंड है मतलब यूजुअली शेप कैसा होगा, तो आपको यहाँ पे इमेज में भी दिख रहा होगा क्यूबॉइडल शेप है। देखो यहाँ पे लिखा भी है shape of a cuboid with four conical depressions to hold pens. Obviously अगर बिल्कुल सीधा होगा तो उसमें पेन्स कैसे होल्ड होंगे, तो उन्होंने क्या किया है, कोनिकल डिप्रेशंस बना दिए, मतलब बेसिकली ऐसा होल सॉर्ट ऑफ कर दिया है in the shape of cone, जिसमें इजीली पेन अंदर यहाँ पे उसके थ्रू सेट हो जाएगा, सपोर्ट ले लेगा और पेन स्टैंड का काम करेगा, ठीक है। The dimensions of the cuboid, आपको यहाँ पे क्यूबॉइड के डायमेंशंस दिए हैं, and radius of each depression is 0.5 centimetre and the depth यानी हाइट आप कह सकते हो 1.4 है। Find the volume of wood. अब यहां देखो सबसे पहले हम क्या मेंशन करेंगे, हम मेंशन करेंगे भैया डायमेंशंस ऑफ क्यूबॉइड, तो वो क्या है? तो सर लेंथ है अपनी 15, ठीक है, लेंथ है 15 सेंटीमीटर, ब्रेथ कितना है सर? ब्रेथ है 10 सेंटीमीटर एंड हाइट कितना है? हाइट है सर 3.5 सेंटीमीटर, ठीक है, fair enough, good to go. अब इसके बाद जो दूसरी चीज हमें निकालनी है वो है dimensions of, what is the other thing sir, वो है हमारा यहाँ पे क्यूबॉइड, जो ये जो क्या कहते हैं उसको अपन, कोनिकल डिप्रेशन है उसकी। तो यहाँ पे आप लिखोगे डायमेंशंस ऑफ कोन। अब कोन के डायमेंशंस में एक आएगा रेडियस विच इज 0.5 सेंटीमीटर, ठीक है, और दूसरी चीज आएगी height, h is equals to कितना सर, हाइट है 1.4 सेंटीमीटर। चलिए इतना हो गया जी। अब यहाँ पे हम काम करेंगे आगे और हम इसमें निकालेंगे हमारा वॉल्यूम ऑफ द वुड। तो वॉल्यूम ऑफ द वुड कैसे निकलेगा sir? Volume of the wood निकालने के लिए प्रोबेबली हम यहाँ पे बहुत सिंपल कैलकुलेशन करेंगे, ठीक है, और हम बोलेंगे यहाँ पे देखिए कि भैया volume of wood is equal to is equals to volume of cuboid, जो हमारा क्यूबॉइडल बेसिक शेप होगा, जो आप कहते हो ना लकड़ी का या वुड का जो पीस उन्होंने लिया होगा उसका volume minus minus volume of minus volume of four cones, ठीक है। आपने बेसिकली किया कहता है, देखो ये पेन स्टैंड बना कैसे होगा, एक बड़ा सा लकड़ी का स्ट्रक्चर लिया होगा, उसके अंदर यहाँ पे उन्होंने छोटे छोटे कोनिकल होल कर दिए होंगे, इसलिए वो क्यूबॉइड में से कोन का आपने वॉल्यूम यहाँ पे माइनस कर दिया। चलिए मूविंग अहेड, यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ V W, volume of the wood equals to volume of cuboid हो जाएगा L into B into H minus यहाँ पे हो जाएगा फोर इंटू एक का वॉल्यूम होता है one by three pi R square H. चलिए अब आपने यहाँ पे देखा भैया V W is equals to L into B into H, मतलब fifteen into ten into three point five, ये तो हो गया हमारे इधर का कैलकुलेशन। यहाँ पे हो जाएगा minus four into one by three मानी फोर बाई थ्री हो जाएगा, पाई की जगह रखोगे आप ट्वेंटी टू बाई सेवन, ठीक है, और यहाँ पे आप आगे लिखोगे तो इंटू करोगे कितना सर, आर स्क्वायर मतलब रेडियस अपना कितना है सर जीरो पॉइंट फाइव, तो zero point five into zero point five, H की जगह रख दिया आपने वन पॉइंट फोर। ये क्लियर है, कोई दिक्कत यहाँ पे जरा सी भी नहीं सर। अब अगर मैं इस कैलकुलेशन को फर्दर लेके जाऊं तो मेरे पास वॉल्यूम यहाँ पे आएगा, देखो टेन इंटू थ्री पॉइंट फाइव हो जाएगा थर्टी फाइव। तो अपन इसको एक काम करते हैं, एक नई स्क्रीन पे ले लेते हैं, फ्रेश स्क्रीन पे, ठीक है, वहां पे हम कैलकुलेशंस को आगे बढ़ाएंगे। तो यहाँ पे हम बोलेंगे भैया volume of wood equals to V W is equals to fifteen into thirty five ठीक है, minus four by three into twenty two by seven, और वहां पे बहुत सारी वैल्यू डेसिमल में थी तो उसको मैं फ्रैक्शन में कर रहा हूं, तो five by ten into five by ten into fourteen by ten, ठीक है। अब इसमें देखो यहाँ पे कौन कौन कैंसिल हो जाएगा, तो सर सबसे पहले यहाँ पे अगर मैं देखूं तो मैं कैंसिल कर दूंगा इस सेवन को और इस फोर्टीन को, ठीक है। फोर्टीन यहाँ पे हो जाएगा सेवन टू ज़ा, उसके बाद ये फाइव इंटू टू जो है वो हो जाएगा टेन, तो इस टेन से कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद फाइव और टेन कैंसिल हो जाएंगे, यहाँ पे आ जाएगा टू, टू और ये फोर कैंसिल, तो यहाँ पे आ जाएगा टू, ठीक है। फिर टू और ये टेन कैंसिल, तो यहाँ पे आ जाएगा फाइव, ठीक है, क्लियर है। तो सारी वैल्यूज लगभग यहाँ पे हमने कैंसिल कर दी हैं। जो मेनली हमारे पास यहाँ पे बच रहा है volume of the wood equals to fifteen into thirty five करो, कितना आ रहा है, what is the multiplication of fifteen and thirty five, तो सर वो आएगा फाइव ट्वेंटी फाइव, राइट। एक बार आप भी चेक कर लीजिए, देखो मैंने तो अपने हिसाब से कर लिया, मैंने क्या किया थर्टी फाइव इंटू टेन करा तो वो हो जाएगा थ्री फिफ्टी, ठीक है। फिर थर्टी फाइव इंटू फाइव कर दिया, which is coming out to be five twenty five, पाँच हज़ार ऊपर five fifteen sixteen seven one seventy five, तो three fifty plus one seventy five is five twenty five minus यहाँ पे अगर मैं देखूँ तो मुझे मिलेगा twenty two by five three ज़ा फिफ्टीन, ठीक है ना। तो चलिए इसको हम फटाफट खत्म कर देंगे, तो ये देखो ये हो जाएगा five twenty five minus fifteen one ज़ा फिफ्टीन, वन पॉइंट कितना हो जाएगा सर, ये बचेगा पाँच और दो सात, सेवन बचेगा। तो डेसिमल लगाया आपने तो फिफ्टीन फोर ज़ा हो जाएगा सिक्सटी, आपका आया था सेवेंटी, दस, ए दस मतलब यहाँ पे आप कहोगे सौ, तो फिफ्टीन कितने जा सर, फिफ्टीन फाइव ज़ा सेवेंटी फाइव, फिफ्टीन सिक्स ज़ा नाइन्टी, तो यहाँ पे आप कह सकते हो वन पॉइंट फोर सेवन आ रहा है रफली, अगर हम यहाँ पे पूरा एक ले लें वैल्यू तो। तो volume of the wood would be equals to, अगर हम माइनस करें तो फाइव ट्वेंटी थ्री पॉइंट कितना हो जाएगा सर, पॉइंट फाइव थ्री होना चाहिए सेंटीमीटर क्यूब, इतना आ रहा है हमारा यहाँ पे मोटा माटी कैलकुलेशन करने के बाद, कितना five twenty three point five three. ये था हमारे फोर्थ क्वेश्चन का आंसर। क्लियर है, गुड टू गो? बिल्कुल सर, चलिए बहुत बढ़िया। This was our fourth question. आप यहाँ से स्क्रीनशॉट ले सकते हैं पहले अगर आपको अंडरस्टैंडिंग डेवलप करनी तो। सिंपल क्वेश्चन था, ज्यादा कुछ यहाँ पे लगना नहीं था, जो था अपन ने इजीली कर दिया। चलिए नेक्स्ट यहाँ पे question number five, a vessel is form of an inverted cone, its height is 8 centimeter and radius of its top is open is 5 centimeter. If it is it is filled with water up to the brim. When lead shots, each of which is a which of space sphere is radius 0.5 are dropped into the vessel, one fourth of the water flows out. ठीक है, find the uh, number of lead shots dropped in the vessel. देखो पहले तो आपको यहाँ पे ये समझना है कि आपके पास एक कोनिकल वेसल है, तो यहाँ पे हम पहले उसकी बात करें तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे सर, हम यहाँ पे लिखेंगे डायमेंशंस ऑफ Dimensions of conical vessel, dimensions of conical vessel. चलिए ये कितने हो जाएंगे, तो सर आपका यहाँ पे हाइट दिया है 8 सेंटीमीटर, ठीक है, उसके बाद आपको दिया यहाँ पे रेडियस 5 सेंटीमीटर। अब एक बात समझना, यहाँ पे इनका क्या कहना है, इनका कहना है कि ये जो आपका कोनिकल वेसल था ये वाटर से भरा हुआ है ऊपर तक, ठीक है, और क्योंकि इसमें पानी की बात चल रही है तो पहला लॉजिक हमारा क्या लगना चाहिए कि यहाँ पे हम निकालेंगे कितना पानी था, है ना, तब तो आगे की बात होगी। तो यहाँ पे हम कहेंगे भाई कैपेसिटी या क्वांटिटी ऑफ वाटर, तो आप लिखोगे quantity of water in vessel is equals to volume of whom, sir volume of आपका यहाँ कहोगे कोन, ठीक है। तो यहाँ पे आप क्या कहोगे, तो यहाँ पे आप कहोगे क्वांटिटी ऑफ वाटर कितना आ जाएगा, तो सर यहाँ पे अगर मैं लिखूं quantity of water is equals to, क्योंकि वॉल्यूम ऑफ कोन का फॉर्मूला होता है one by three pi r square h. अब यहाँ पे आप क्वांटिटी ऑफ वाटर निकालोगे तो आप बोलोगे देखो वन बाय थ्री, मैं पाई को जानबूझ के सॉल्व नहीं कर रहा हूँ क्योंकि आगे शायद उसका और भी काम पड़े, क्योंकि आगे हम यहाँ पे लेड शॉट्स की बात कर रहे हैं जो कि स्पीयर शेप के हैं, तो वहां भी पाई का रोल आएगा ही, तो अभी मैं नहीं सॉल्व कर रहा हूँ, ठीक है। और जो वैल्यूज हैं भी मेरे पास वो भी ऐसी कोई सॉल्वेबल नहीं है, तो फाइव फाइव यहाँ पे हो जाएगा, देखो आपका रेडियस है फाइव, तो ये हो जाएगा फाइव स्क्वायर इंटू एट। तो अगर मैं यहाँ पे देखूँ क्वांटिटी ऑफ वाटर जो मेरे पास है वेसल में वो कितनी हो जाएगी सर, वो हो जाएगी यहाँ पे देखोगे तो वन बाय थ्री या यूं कह लो pi by three into five square is twenty five और उसमें करना है मल्टीप्लाई बाय एट। अब ट्वेंटी फाइव को एट से मल्टीप्लाई करोगे तो ये हो जाएगा टू हंड्रेड। तो अगर मैं नंबर्स में लिखूँ two hundred by three pi centimetre cube, इतना पानी है वेसल में, ठीक है। अब सवाल में क्या लिखा है देखो, कुछ लेड शॉट्स, ठीक है, जो कि स्पीयर शेप के हैं जिनका रेडियस यहाँ पे दिया गया है, जब उनको आपने वेसल में ड्रॉप किया। अब एक बात समझो, पहले वो पूरा ऊपर तक भरा हुआ था, उसमें मैंने एडिशनली कुछ और चीज डाल दी है, तो क्लियरली ये आपको समझ में आ रहा होगा कि क्या रिजल्ट हुआ होगा, बिल्कुल पानी बाहर आया होगा। और कितना पानी बाहर आ गया, तो उन्होंने कहा one fourth of the water flows out, ठीक है। तो यहां पे मैं क्या लिख रहा हूं कि नाउ, पहले काम करते हैं हम थोड़ा सा पार्टीशन कर लेते हैं यहाँ पे, ताकि कोई भी कंफ्यूजन ना हो, समझ में आ जाए हमें हमने कहाँ पे क्या शुरू किया और क्या हम कर रहे हैं अभी, ठीक है। तो यहाँ पे हम कहेंगे now भैया एक मिनट तुम हो जाओ यहाँ पे डिलीट, और इस वाले को हम थोड़ा सा स्ट्रेट कर दें, ठीक है। अब देखो बात क्या हो रही है, यहाँ पे हम कहेंगे now, uh, quantity of water flowing out, of water flowing out कितना हो जाएगा ये, तो सर ये हो जाना चाहिए हमारे हिसाब से one by four of quantity of water, ठीक है। तो यहाँ पे आप बोलोगे quantity of water flowing out, of water flowing out कितना हो जाएगा, तो सर ये हो जाएगा, अगर हम यहाँ पे कैलकुलेट करें तो ये हो जाएगा one by four times of two hundred by three pi, है ना, two hundred pi by three. तो यहाँ से फोर और ये टू हंड्रेड आपस में हो जाएंगे कैंसिल, तो आपके पास कितना बचेगा सर, मेरे पास बचेगा फिफ्टी, ठीक है। So this would be equal to how much, तो सर ये हो जाएगा quantity of water flowing out is equals to, जहां तक हम देख पा रहे हैं फिफ्टी पाई बाय थ्री, कौन सा भैया, सेंटीमीटर क्यूब। इतना पानी बाहर फैल गया, इतना पानी बह गया, <clears throat> ठीक है। अब बड़ा सवाल यह है कि ये पानी किसकी वजह से आउट हुआ, किसकी वजह से बाहर आया, किसकी वजह से फैल गया, किसकी वजह से फ्लो आउट हो गया, तो सर वो हुआ लेड शॉट्स की वजह से, ठीक है। और उनकी संख्या कितनी थी वो आपको पता करनी है। तो क्या मैं आपको यहां पे बोल सकता हूं, क्या मैं आपको यहां पे बोल सकता हूं कि volume of, volume of lead shot multiplied with number of shots is equals to quantity of water flowing out. क्या ये आप कह सकते हो, क्या इस पे अपन हामी भर सकते हैं? बिल्कुल सर, ऐसा हुआ होगा, ठीक है। तो हमने यहाँ पे क्या बोला, हमने यहाँ पे बहुत सिंपल सी बात बोली कि भैया देखिए कि जितना पानी बाहर आया है वो किसकी वजह से आया है, वो आया है आपके लेड शॉट्स की वजह से, लेकिन वो कोई एक नहीं है, वो बहुत सारे हैं, और वो कितने हैं ये आपको पता करना है। तो हमने क्या बोला कि एक का वॉल्यूम मल्टीप्लाइड बाय उनकी संख्या number of shots would be equal to quantity of water flowing out, ठीक है। अब एक का वॉल्यूम यहाँ पे हम कैसे निकालेंगे, तो एक एक्स्ट्रा स्क्रीन ले लेते हैं जहां पे हम इसको कंटिन्यू करेंगे। तो सर एक का स्क्रीन हो जाएगा, यहाँ पे आप कहोगे volume of sphere S P H E R E sphere multiplied by number की जगह मैं एन लिख रहा हूं, is equals to 50 pi by 3। अब सेंटीमीटर के ऊपर लिखने ना क्योंकि अपन इक्वेशन फॉर्म में आ गए, ठीक है। आप चाहें तो यहाँ ब्रैकेट में क्या लिख सकते हैं, आप यहाँ चाहें तो ब्रैकेट में मेंशन कर सकते हैं कि भैया n is equals to number of lead shots where, या हेयर या वेयर जो भी लिखें, where n is equals to number of lead shots, ठीक है ना। इतना क्लियर है? बिल्कुल सर। अब चलिए यहाँ पे कंटिन्यू करते हैं कैलकुलेशन को। तो सर वॉल्यूम ऑफ स्फीयर का फॉर्मूला होता है, कितना होता है सर? वो होता है, अगर हम यहाँ पे याद करें तो four by three pi R cube, यही होता है। बिल्कुल सर, इसका होता है four by three pi R cube और दूसरे वाले का होता है कितना सर? दूसरे वाले का होता है two by three pi R cube which is your hemisphere. तो इसके लिए four by three pi R cube हम यहाँ पे यूज करेंगे इनटू, आपने यहाँ पे लिखा एन यानी number of shots is equals to fifty pi by three. अब इसमें कुछ वैल्यू तो पहले ही कैंसिल हो रही है, ठीक है, जैसे कि यहाँ पे हमने थ्री से थ्री कैंसिल कर दिया, ठीक है, पाई से पाई कैंसिल कर दिया। अब यहाँ पे रेडियस की वैल्यू मुझे पता है, क्वेश्चन में दी गई है, देखो यहाँ पे लिखा है कि रेडियस है 0.5, तो अब मैं उसको इंसर्ट कर दूंगा। तो मैं यहाँ पे कंटिन्यू करूंगा तो मैं बोलूंगा four into zero point five into zero point five into zero point five into N is equal to fifty होना चाहिए। अब फोर इंटू जीरो पॉइंट फाइव करोगे, पांच चौक कितना होता है सर? पांच चौक होता है बीस, ठीक है। तो ये हो जाएगा, यहाँ पे देखोगे two into zero point five into zero point five into N is equals to fifty. Moving ahead, two into zero point five करोगे वन आ जाएगा। So one into zero point five into N is equals to fifty. Now one into something is sir same value, that is zero point five N is equals to fifty. अब या तो इसको आप सीधे भेज दोगे तो n equals to fifty upon zero point five हो जाएगा, ठीक है, जो कि अगर आप यहाँ पे देखोगे डेसिमल हटाने पे ऊपर हो जाएगा फाइव हंड्रेड और नीचे आ जाएगा फाइव, डिवाइड करने पे ये आएगा सौ, हंड्रेड यूनिट्स। या फिर आप ये भी कर सकते हो जीरो पॉइंट फाइव एन को वन बाय टू एन भी लिख सकते हो या फाइव बाय टेन एन भी लिख सकते हो और आपका आंसर इन दी एंड हंड्रेड ही आएगा। तो कितना आया भैया एन की वैल्यू, नंबर ऑफ शॉट्स कितने आए? नंबर ऑफ शॉट्स आया आपका यहाँ पे हंड्रेड, तो एन आया यहाँ पे कितना हंड्रेड। क्लियर है ये, कोई दिक्कत तो नहीं? यहाँ से शुरू करो। पहली बात तो देखो स्टेप बाय स्टेप चले हम। पहले हमने ये निकाला कि कितना आपका पानी था वेसल में, वो हमें मिल गया। उसको हमने जानबूझ के पाई को सॉल्व नहीं किया क्योंकि हमें पता था आगे कहीं ना कहीं वो यूज होने वाला है, ठीक है। देन हमने ये देखा सवाल में दिया हुआ है कि जितना उसका फुल वाटर लेवल था उसका वन फोर्थ फ्लो आउट हो गया, बाहर गिर गया, तो हमने उसका मैथमेटिक्स किया। फिर हमने देखा या फिर हमने सोचा कि ये जो पानी बाहर गिरा ये क्यों गिरा था, तो उसके पीछे का रीजन था वो आपकी लेड शॉट। तो वही हमने लिखा कि जितनी आपके लेड शॉट का वॉल्यूम है, जितना वो स्पेस ऑक्यूपाई करता है, multiplied with its quantity is equals to the volume of water flowing out, वही एक रीजन होगा, ठीक है। और उसके हिसाब से फिर हमारा यहाँ पे आंसर आया कि एन की वैल्यू आई हंड्रेड। एक बार पहले यहाँ का स्क्रीनशॉट ले लो, गुड टू गो। अब इसके बाद आ जाओ इस वाले पार्ट पे, हमारा फिफ्थ क्वेश्चन भी समाप्त। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखो क्या बोल रहा है, a solid iron pole consist of a cylinder of height 220 centimetre and base diameter 24। तो डायमीटर दिया है 24 और हाइट दी है 220, which is surmounted by another cylinder of height 60 centimeter and radius 8 centimeter. Find the mass of the pole given that 1 centimeter cube of iron, 1 centimeter cube of iron is has approximately कितना 8 ग्राम। चलिए पाई की वैल्यू उन्होंने बोल दिया है कौन सी यूज करनी है, 3.14 यूज करनी है, तो कोई दिक्कत नहीं भैया, कर लेंगे। चलिए अब यहाँ पे हम मामले को शुरू कैसे करेंगे सर, सबसे पहले हम यहाँ पे बात करेंगे डायमेंशंस ऑफ बिगर सिलेंडर, जो बड़ा वाला सिलेंडर है उसके डायमेंशंस क्या होंगे भैया। सर यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो जो बड़ा वाला सिलेंडर उसके काम करें, बिगर सिलेंडर वर्ड को मैं नीचे लिख देता हूँ ताकि फ्लो बना रहे हमारा। तो भैया यहाँ पे देखेंगे आप तो आपका रेडियस कितना, आपका हाइट है 220, h is equals to 220 centimetre, ठीक है। एंड देन आपका यहाँ पे जो बेस का डायमीटर है तो उससे निकल जाएगा रेडियस। अब डायमीटर है 24, डिवाइड बाय 2 कर दोगे तो ये हो जाएगा 12 सेंटीमीटर, ठीक है। ये तो हो गया बड़ा वाला। अब इसके बाद एक छोटा भी है राइट, तो उसकी भी हम डायमेंशन यहाँ पे लिख देंगे। तो आपने लिखा यहाँ पे डायमेंशंस ऑफ स्मॉलर सिलेंडर, उसके तो डायरेक्टली दिए हुए हैं ना, स्मॉलर सिलेंडर का आपको यहाँ पे ज़्यादा मेहनत नहीं करनी है। उसका रेडियस आपको कितना दिया है सर, यहाँ पे हाइट दी है 60, h is equals to 60 and आपका रेडियस वहां पे दिया हुआ है डायरेक्टली 8 सेंटीमीटर, राइट। चलिए गुड टू गो। अब आपको निकालना है इसका मास। अब देखो मास अगर आप देखोगे तो मास का जो फॉर्मूला यहाँ पे दिया गया जरा उस पर ध्यान दो। सर फॉर्मूला दिया है एक centimetre cube of iron is equals to 8 gram. तो जब तक मुझे आई, आ, अपने आयरन की क्वांटिटी सेंटीमीटर क्यूब में पता नहीं होगी तब तक मैं कुछ नहीं कर पाऊंगा। और सेंटीमीटर क्यूब में कब आती है, जब आप वॉल्यूम निकालते हो। तो यहाँ पे आप कहोगे भैया वॉल्यूम ऑफ क्या नाम है इसका भैया, आयरन पोल, is equals to volume of cylinder, larger cylinder, ठीक है, larger cylinder plus plus volume of smaller cylinder. अगर हमने ये कर दिया तो हमारा काम यहाँ पे बन जाएगा। आप बड़े सिलेंडर और छोटे सिलेंडर का वॉल्यूम साथ में ऐड कर दोगे तो आपको टोटल वॉल्यूम मिल जाएगा, भैया कितना मेटल लगा in terms of centimetre cube. फिर वहां से आप इजीली मास पता लगा लोगे। चलिए अब फॉर्मूला आपको पता चल गया तो फटाफट लिख भी दो फॉर्मूला कौन सा लगेगा। तो सर यहाँ पे लिखा आपने वॉल्यूम ऑफ आयरन पोल लिख रहा हूँ मैं, I P is equals to, ये हो जाएगा sir pi r square h plus pi r square h. अब कुछ लोग क्या करते हैं ऐसे लिखते हैं और यहाँ पे भी हाइट को कैपिटल और रेडियस को कैपिटल में लिखते हैं ताकि आपको समझ में आए कौन सी वैल्यू कहाँ पे रख रहे हैं। तो volume of iron pole is equals to pi, अभी हो गया कितना 3.14 बोला है ना उन्होंने, तो 3.14। आपका रेडियस है यहाँ पे देखोगे 12, तो यहाँ पे लिख दिया इंटू 12 स्क्वायर। हाइट आपने यहाँ पे कितनी बोली सर, हाइट बोली 220, ठीक है ना, बिल्कुल ठीक है। अब यहाँ पे हो गया फर्स्ट पार्ट, इसी में हम प्लस करेंगे तो बोलेंगे 3.14 इंटू यहाँ पे आपका हो जाएगा जो रेडियस है वो है 8, तो आप बोलोगे 8 स्क्वायर इंटू 60 हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। इतना क्लियर है? बिल्कुल सर, कोई दिक्कत यहाँ पे जरा सी भी नहीं सर। चलिए बहुत बढ़िया, अगर आपने इतना काम कर लिया तो आपको काफी हद तक अब केवल थोड़ा सा क्या करना है, थोड़ी सी और मेहनत करनी है। अब देखो जो पहली चीज हम करेंगे यहाँ पे वो क्या करेंगे सर, 3.14 को कॉमन ले लीजिए, ठीक है भैया। तो आपने लिया 3.14 को कॉमन, पाई की वैल्यू को कॉमन, अंदर आए मेरे पास 12 स्क्वायर इज 144 इंटू 220 करना पड़ेगा मुझे, राइट, बिल्कुल, प्लस 8 स्क्वायर इज 64 इंटू 60 करना पड़ेगा मुझे। ये दो मल्टीप्लिकेशन करने पड़ेंगे तब मेरा काम यहाँ पे हो जाएगा। अभी मैं क्योंकि 3.14 थोड़ी विचित्र वैल्यू है तो जानबूझ के उसको नहीं छेड़ रहा हूं ज्यादा, ठीक है। इन दी एंड जो आंसर आएगा तब हम देख लेंगे। चलिए 144 इंटू 220 करना है तो मेरे हिसाब से तो आसानी है कैलकुलेशन, एक बार 2 से मल्टीप्लाई कर दो बाकी सब तो हो ही जाएगा। फोर टू ज़ा एट, फोर टू ज़ा एट, टू वन ज़ा टू, ये हो गया। और यहाँ पे भी लिख दिया आपने 288, तो ये हो जाएगा आठ, आठ और आठ सोलह, आठ और दो दस, एक ग्यारह, दो और एक तीन, तो ये हो गया 31680, 31680, क्योंकि यहाँ पे 220 था, हमने मल्टीप्लाई केवल 22 से किया। 64 इंटू सिक्स सिक्स फोर ट्वेंटी फोर, चार यहाँ दो ऊपर, six six thirty six, thirty seven, thirty eight, तो ये हो गया 3840। चलिए तो एक आया मेरे पास 31680, दूसरा आया 3840। प्रोबेबली इनको ऐड करके मैं अपना यहाँ पे कैलकुलेशन आगे बढ़ाऊंगा। तो जब मैं इनको ऐड करूंगा तो मुझे क्या मिलना चाहिए, तो सर मुझे यहाँ पे देखिए मिलेगा कि भैया वॉल्यूम ऑफ आपका Iron pole is equals to, आप 3.14 में मल्टीप्लाई करोगे किसको सर, इन दोनों के एडिशन के रिजल्ट को। 8 और 4 कितना हो जाएगा सर, 12, 2 यहाँ 1 कैरी, फिर 8 हो जाए 14, 1 15, 5 यहाँ 1 कैरी, 3 4 5, तो ये हो जाएगा 3 4 5, तो 3 5 5 होगा ना शायद, एक बार दोबारा चेक करो सर। 8 और 4 12, 2 यहाँ 1 कैरी, 8 और 14 1 15, बिल्कुल ठीक। और ये हो जाएगा यहाँ पे 35520। चलिए अब इतना मल्टीप्लाई तो कर ही सकते हैं, बिल्कुल इतना तो करना ही पड़ेगा सर, इतना भी नहीं करेंगे तो क्या होगा। तो जब आप इसको मल्टीप्लाई करोगे तो आपको यहाँ पे मिल जाएगा वॉल्यूम ऑफ आयरन पोल। इसमें से जो एक जीरो है वो हेल्प करेगा हमें 31.4 तक पहुंचने की, बाकी तो आपको मल्टीप्लाई करना ही पड़ेगा। तो आपने लिखा 3552 इंटू 314, हम डेसिमल बाद में लगा लेंगे, फोर टू ज़ा एट, ठीक है, पाँच चौक बीस, जीरो यहाँ दो ऊपर, पाँच चौक बीस, दो बाईस, दो यहाँ दो ऊपर, फोर थ्री ट्वेल्व, थर्टीन, फोर्टीन। चलिए ये हमने यहाँ पे लिख दिया 14 के बराबर, ये हमारा पहला मल्टीप्लिकेशन हो गया। अब मूविंग अहेड यहाँ पे हम आगे बढ़ेंगे तो क्या बोलेंगे सर, सेकंड स्टेप में 1 से मल्टीप्लाई करना है तो वो सेम टू सेम नीचे लिख जाएगा 3552। फिर करना है 3 से तो थ्री टू ज़ा सिक्स, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, वन कैरी, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, वन सिक्सटीन, वन कैरी, थ्री थ्री ज़ा नाइन, वन टेन। अब ऐड करो तो ये 8, यहाँ पे 2, यहाँ पे हो जाएगा 6 और 5 11 और 2 13, एक कैरी, 5 10 15, एक और कैरी, 6 और 3 9 1 10 1 11, तो ये हो गया 115। डेसिमल लगा कितने पे सर, एक प्लेस। सो 111532.8, 111532.8 सेंटीमीटर क्यूब आएगा मेरा आंसर। बिल्कुल ठीक है सर, हाँ जी सर। चलिए तो जो आंसर है वो हम पहले एक बार लिख देते हैं, फिर लास्ट पार्ट को इरेज करेंगे। तो आप यहाँ पे कहोगे कि volume of iron pole is equals to 111532.8 centimetre cube. इतना आपका आ रहा है यहाँ पे, अगर आप देखोगे तो ये आ रहा है आपका वॉल्यूम, लेकिन ये आ रहा है किसमें, ये आ रहा है सेंटीमीटर क्यूब में, ठीक है। अब सवाल के हिसाब से यहाँ पे हम बोलेंगे भैया अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, माने सवाल के हिसाब से जो जानकारी है उसके उसमें हम देखें, so 1 centimetre cube is equals to 8 grams, ठीक है, 8 ग्राम्स। तो इसके हिसाब से अगर मैं जाऊं तो मैं यहाँ पे क्या बोलूंगा कि therefore mass of iron pole, mass of iron pole would be कितना, तो सर वो हो जाएगा 111532 इंटू 8, 8 से इसको मल्टीप्लाई करना है तो सर हम बोलेंगे यहाँ पे आठ दूनी सोलह, वन कैरी, आठ तिया चौबीस, एक पच्चीस, दो ऊपर, आठ पंजे चालीस, दो बयालीस, दो यहाँ चार ऊपर, और यहाँ पे हो जाएगा आठ चार बारह, दो यहाँ एक ऊपर, एट वन ज़ा एट नाइन, और ये हो जाएगा एट वन ज़ा एट। तो ये हुआ लगभग अगर हम देखें eight nine two two five six, इसको मैं अच्छे से लिखूँ अगर तो eight nine two two five six ये मेरा आंसर है। कितना, eight nine two two five six, लेकिन ये ग्राम में होगा। अब कितना होता है भैया सर, एक किलो में होता है सर, एक किलो में होता है अगर हम देखें यहाँ पे तो थाउजेंड ग्राम। तो इसको अगर मैं थाउजेंड से डिवाइड करूंगा तो मेरा आंसर यहाँ पे कितना आ जाएगा, तो सर मेरा आंसर यहाँ पे बड़ी आसानी से आ जाएगा लगभग किसके बराबर सर, five three two point eight है। तो देखो मैं पॉइंट एट यहाँ पे नहीं लिया था मैंने, तो उसको कंसिडर कर लेना है ना। तो ये हो जाएगा five three two point eight into eight. अब अगर आप करोगे एट एट सिक्सटी फोर, चार यहाँ छः ऊपर, आठ दूनी सोलह, सोलह और छः बाईस हो जाएगा, तो दो यहाँ दो ऊपर, आठ या चौबीस, चौबीस और दो हो जाएगा छब्बीस। तो यहाँ पे आप लिखोगे छब्बीस है तो फिर तो बाकी तो ठीक रहेगा। तो यहाँ पे आ जाएगा एक छः, छब्बीस आठ दूनी सोलह, सोलह और छः हो जाएगा बाईस, यहाँ पे दो और यहाँ पे चार, और डेसिमल ये रहा। तो eight nine two two six two point four आ रहा है, ठीक है। अब ये आएगा देखोगे अगर आप तो ग्राम्स में, क्योंकि हमने ऊपर भी लिखा कि ये तो ग्राम में हमने निकाला था, ठीक है, which is also equal to कितना, तो सर अगर हम इसको थाउजेंड से डिवाइड कर देंगे तो ये आ जाएगा किसमें, तो ये आ जाएगा हमारा केजी में। तो eight nine two two six two four K G होगा मेरा यहाँ पे आंसर फाइनली, ठीक है। इज दिस क्लियर? कहीं कोई दिक्कत तो नहीं, जरा सी भी नहीं सर, आसानी से हो गया। चलिए बहुत बढ़िया। स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो भैया देखिए एक ही स्क्रीन पे पूरा सवाल का जवाब है, इजीली यहाँ पे खत्म हो जाएगा। वेरी गुड क्वेश्चन। चलो क्वेश्चन नंबर सिक्स हमने यहाँ पे खत्म किया। Let's move to our next question, question number seven. देखो क्या बोल रहा है सवाल। सवाल कह रहा है हमसे यहाँ पे कि एक राइट सर्कुलर कोन जिसकी हाइट आपको दी है वन ट्वेंटी सेंटीमीटर, ठीक है, और जिसका रेडियस है sixty centimetre, standing on a hemisphere. तो एक कोन कहेंगे अपने भैया, ये रहा कोन जिसके डायमेंशंस आपको दिए हैं, वो स्टैंड है, वो खड़ा है किस पे, हेमिस्फीयर पे, जिसका रेडियस है सिक्सटी सेंटीमीटर और जिसका आपका यहाँ कह सकते हो क्या है, रेडियस ही बहुत होता है उसके लिए। चलिए, is placed upright in a right circular cylinder. इनके कॉम्बिनेशन को, यानी कोन और आपके हेमिस्फीयर के कॉम्बिनेशन को आपने क्या किया है, आपने उसको एक सिलेंडर के अंदर रख दिया जो कि पानी से भरा हुआ है, कुछ इस प्रकार कि वो बॉटम को टच कर रहा है। Find the volume of water left in the cylinder if the radius of the cylinder is sixty centimeter and height is one eighty centimeter. चलिए सबसे पहले तो हम तीनों के डायमेंशंस लिख लेते हैं। तो यहाँ पे हम बात करेंगे भैया डायमेंशंस ऑफ सिलेंडर क्या हो जाएंगे भैया, डायमेंशंस ऑफ सिलेंडर। तो सर उसका यहाँ पे आप देखेंगे रेडियस दिया है सिक्सटी, तो आप बोलोगे r is equals to sixty centimetre, और उसके बाद आपको हाइट दिया है h is equals to one eighty centimetre.
चलिए यहाँ तक कोई दिक्कत जरा सी भी नहीं सर, ये तो एक हो गया। इसके अलावा दूसरा कौन सा है सर? एक हमारा हेमिस्फीयर है, एक कोन है। तो यहाँ पे आपने लिखे डायमेंशंस ऑफ हेमिस्फीयर, उसका तो एक ही होता है रेडियस, है ना, तो वो आप कितना लिख दोगे भैया? रेडियस यहाँ पे दिया है सर 60 सेंटीमीटर, तो आपने लिखा r equals to 60 centimetre. And last आपका डायमेंशंस ऑफ कोन। अब कोन का आपका हाइट कितना हो जाएगा सर? कोन की हाइट है 120, रेडियस है 60, तो h is equals to 120 centimetre and radius is equals to 60 centimetre. कोशिश की हमने सबको एडजस्ट करने की, ठीक है। क्लियरली विजिबल है, कोई दिक्कत तो नहीं है? नहीं सर, आराम से दिख रहा है बड़े इजीली। चलो अब यहाँ पे बात समझना, डायमेंशंस तो मिल गए लेकिन डायमेंशन से नंबर थोड़ी मिलेंगे। नंबर अगर आपको चाहिए तो फिर दिमाग लगाना पड़ेगा कि सॉल्व कैसे होगा। आपको बताना है कितना पानी बचा है। तो देखो पानी बचा किसके अंदर होगा? सिलेंडर के अंदर। तो यहाँ पे आप कहोगे वॉल्यूम ऑफ वाटर लेफ्ट, है ना। अब पहली बात तो पानी होगा तभी तो बचेगा ना, तो पानी होगा कहाँ पे? तो सर पानी होगा अगर हम देखें यहाँ पे सोचे तो, तो वो होगा हमारे सिलेंडर के अंदर। तो यहाँ पे आप लिखोगे वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर, ठीक है, है ना। और इसमें से किसको घटा दोगे, किसको हटा दोगे? तो सर इसमें से हमें माइनस करना पड़ेगा, माइनस करना पड़ेगा किसको सर? पहले तो एक यहाँ पे पार्टीशन कर लेते हैं ताकि कोई कंफ्यूजन ना हो, उसके बाद आगे की बात करेंगे। तो चलिए, तो इसमें से हम माइनस करेंगे दो चीजों को। कौन सी दो चीज जिनसे वो हमारा सॉलिड बना है, वो क्या है भैया? तो वो है आपका कोन और हेमिस्फीयर। तो माइनस ब्रैकेट के अंदर लिखा मैंने volume of cone plus volume of hemisphere. ये क्लियर हो गया। क्या किया हमने? बिल्कुल सर बहुत ही सिंपल मामला था। हमने पहले ये पता किया कितना पानी था, उसमें से वो पोर्शन जो कि पानी के अंदर गया जिसकी वजह से पूरा पानी बाहर आ जाएगा और थोड़ा सा रह जाएगा, उसको हमने हटा दिया, तो इससे हमें मिल जाएगा कि कितना पानी बचेगा। तो यहाँ पे आप लिखोगे, कंटिन्यू करोगे इसको, तो volume of water left is equals to pi r square h, that is your cylinder का वॉल्यूम, माइनस वॉल्यूम ऑफ कोन कितना होता है तो वो होता है one by three pi r square h. अब ये देखना, ये सिलेंडर का है और ये भी सिलेंडर का और ये हमारे कोन का है, इन दोनों का ध्यान रखना, अलग अलग है, ये सेम हाइट और सेम नहीं है, ठीक है, सेम हाइट और सेम रेडियस नहीं। ये किसका, ये कोन का है, ठीक है, ये भी कोन का है। प्लस हमारा दूसरा हो जाएगा हेमिस्फीयर का कितना है सर? हेमिस्फीयर का हो जाएगा आधा, मतलब ये हो जाएगा two by three pi r और यहाँ पे एच लिख देता हूं मैं हेमिस्फीयर का क्यूब।
चलिए फॉर्मूला हमने यहाँ पे लिख दिया, अब केवल इसमें वैल्यू रख के अपना आंसर बताना है। तो अगर हम यहाँ पे कंटिन्यू करें मामले को तो आप बोलोगे volume of water left is equals to pi r square h. तो पाई की जगह पे कुछ बोला नहीं है तो फिलहाल के लिए तो 22/7 ही रखो। तो 22/7 into r square, what is the radius sir? 60। तो आपने यहाँ पे किया 60 इंटू 60 इंटू 180, क्लियर है? माइनस ब्रैकेट के अंदर आपने यहाँ पे लिखा पाई की जगह ट्वेंटी वन बाय थ्री होता है ना, one by three pi, so one by three into pi यानी ट्वेंटी टू बाय सेवन, ठीक है। आर स्क्वायर यहाँ पे आपका रेडियस है 60, तो भैया 60 इंटू 60 इंटू हाइट कितनी बोली आपने सर? हाइट है इसकी 120। चलिए तो ये हो गया 120 और आप इसमें फिर कर दोगे यहाँ पे प्लस टू बाय थ्री, ठीक है, पाई की जगह रखा आपने ट्वेंटी टू बाय सेवन और इधर हो जाएगा 60 का क्यूब। चलिए अब क्योंकि कैलकुलेशन बहुत ज्यादा है तो हम इसमें क्या करेंगे, थोड़ा सा आप चीजों को कॉमन ले लेंगे। तो यहाँ पे हम कहेंगे भैया देखिए volume of water left is equals to twenty two by seven into sixty into sixty मैंने कॉमन ले लिया, ठीक है। इतना ले सकते हैं, बिल्कुल ले सकते हैं सर। तो मेरे पास बचेगा क्या सर? मेरे पास जो बचेगा वो देखिए ब्रैकेट के अंदर मैं यहाँ पे कॉमन लेने के बाद लिख रहा हूँ, तो ऊपर अगर देखोगे twenty two by seven sixty sixty मैंने ले लिया तो वो आ गया 180, ठीक है, माइनस यहाँ पे आपका वन बाय थ्री बचा, ट्वेंटी टू बाय सेवन जा चुका है, सिक्सटी सिक्सटी जा चुका है, एक सौ बीस बचेगा, ठीक है, plus two by three, sorry ये भी माइनस हो जाएगा क्योंकि भैया देखो ब्रैकेट के अंदर जाएगा माइनस साइन तो यहाँ भी माइनस हो जाएगा। या आप ऐसे देखो कि ये इस तरीके से लिखूंगा मैं, plus two by three into sixty bracket close और ये यहाँ पे स्क्वायर ब्रैकेट। क्लियर है ये? कोई दिक्कत जरा सी भी नहीं सर। कुछ वैल्यूज कैंसिल होंगी, जैसे ये थ्री है वन ट्वेंटी कैंसिल, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व फोर्टी, ये थ्री ये सिक्सटी कैंसिल, ये हो जाएगा ट्वेंटी। अब आप आगे सॉल्व करोगे इसको तो आप कैसे सॉल्व करोगे सर? वो volume of water left is equals to twenty two by seven जो मैंने कॉमन लिया वो, ठीक है, तो पहले जो कॉमन लिया उसको मैंने लिख दिया twenty two by seven into sixty into sixty लिख दिया मैंने थ्री सिक्स जीरो जीरो, ब्रैकेट के अंदर मेरे पास वन एट्टी माइनस ये हो जाएगा देखो फोर्टी प्लस यहाँ पे फोर्टी, तो ये हो जाएगा माइनस एट्टी, ठीक है, ये क्लियर है। ये एट्टी कैसे आया सर? ये चालीस था, ये टू इंटू ट्वेंटी हो जाएगा फोर्टी, फोर्टी प्लस फोर्टी हो जाएगा एट्टी, ठीक है। तो आपको यहाँ पे आंसर में मिलेगा कितना, तो सर यहाँ पे हम कहेंगे volume of water left is equals to twenty two by seven लिख लो, या बाद में आप चाहो तो थ्री पॉइंट वन फोर भी लिख सकते हो, into thirty six hundred into hundred, क्योंकि 180 में से 80 आपने माइनस कर दिया। अब थोड़ा सा आपको कैलकुलेशन यहाँ पे करना है, उतनी मेहनत तो भैया बनती है, क्या सब कुछ अपन को इजीली हाथ में तो नहीं मिलेगा ना भाई, उतनी मेहनत तो करनी पड़ेगी। अब यहाँ पे अगर आप इसको सॉल्व करोगे तो आपको फाइनल आंसर कितना मिलेगा, तो सर यहाँ पे अगर हम देखें तो 36 इंटू ट्वेंटी टू करना है और everything is divided by then 7 finally, ठीक है। अब ये मत कहना कि सर इसमें ट्वेंटी टू बाई सेवन को थ्री पॉइंट वन फोर रख दें क्या, टेक्निकली वो नहीं करना चाहिए आपको, क्योंकि आपको हमेशा बोर्ड्स में ये निर्देश रहता है कि अगर गिवन ना हो तो पाई की वैल्यू ट्वेंटी टू बाई सेवन ही यूज करनी है, ठीक है। अब यहाँ देखो 36 इंटू ट्वेंटी टू किया मैंने तो कितना हो जाएगा सर, छह दूनी बारह, एक कैरी टू सेवेंटी टू है वो, और 22 करना है तो 72 इंटू यहाँ पे ये होगा 72, देखिए ये 2 7 और 2 9, ये 7, तो कुल मिला के मेरे पास आ गया मल्टीप्लाई करने पे 7 9 2 एंड कितने जीरोस, 1 2 3 4, and this is divided by 7। अब ये अपन को इतनी मेहनत तो करनी पड़ेगी, इसको डिवाइड करने पे कितना आएगा वो हमारा प्रोबेबली फाइनल आंसर होना चाहिए। अभी के लिए मैं इसको क्या लिख दे रहा हूँ सर, अभी के लिए इसको आप लिख दीजिए seven nine two zero zero double zero, यहाँ पे आप लिख दो डिवाइड बाय 7 सेंटीमीटर क्यूब, क्योंकि सारी वैल्यूज आपकी सेंटीमीटर क्यूब में ही चल रही हैं। हाँ, इसका डिवीजन आप अगर कर पाएंगे तो आपका काम बहुत ही आसान हो जाएगा। सवाल में कुछ दिया है क्या मीटर क्यूब में निकालना है, कितने में निकालना है, इसको अगर आप डिवाइड करोगे प्रोबेबली कितना आएगा, तो अगर मैं यहाँ पे एक ब्लैंक स्क्रीन ले लूँ तो मेरा यहाँ पे जो आंसर आ रहा था वो था volume of water left equals to 792 and then 1 2 3 4 zeros whole divide by 7। तो इसको अगर मैं डिवाइड करूँ तो वॉल्यूम ऑफ वाटर लेफ्ट आया था मेरे पास सेवन वन ज़ा सेवन, ठीक है, फिर से सेवन वन ज़ा सेवन, कितना बचा सर ट्वेंटी टू, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन बचा। इसको एक काम करते हैं हम पहले थोड़ा सा करेक्ट कर लेते हैं, ऊपर वो दो बार टू आ गया तो कंफ्यूज ना हो जाओ भैया तुम लोग, और तुम लोग कंफ्यूज हो गए तो फिर दिक्कत ही हो जाएगी ना, फिर तो कोई सेंस ही नहीं है अपना इतनी मेहनत करने का। चलिए यहाँ पे लिखा हमने 2, अब ठीक है तो 22 10 बचा, तो फिर से सेवन वन ज़ा सेवन, ठीक है, 3 बचा सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट, टू बचा तो सेवन टू ज़ा फोर्टीन, सिक्स बचा तो सेवन एट ज़ा फिफ्टी सिक्स, लगभग one one three one four two eight के आसपास आ रहा है, ऐसा कुछ आ रहा है। 428 कर लो, 426 जो भी आपका हो, कितना 60 था ना, हाँ तो सर 426 होगा, तो one one three one four two six point five के आसपास या पॉइंट सिक्स के आसपास आना चाहिए, ऐसा कुछ रफली। एग्जैक्ट वैल्यू तो ऑब्वियस ही बात है थोड़ा सा मुश्किल होगा, तो आप इतनी वैल्यू निकालोगे तो भी चलेगा। अब ये है आपका सेंटीमीटर क्यूब में, अब अगर कोई इसको मीटर क्यूब में पूछेगा तो ये देखो 1 मीटर हैज 100 सेंटीमीटर। अब जब आपको सेंटीमीटर स्क्वायर चाहिए तो दोनों साइड का स्क्वायर करना पड़ेगा, तो 100 का भी स्क्वायर हो जाएगा, वो हो जाएगा 10,000 सेंटीमीटर स्क्वायर। और अगर आपको क्यूब करना है तो आपको क्या करना पड़ेगा सर, क्यूब करना पड़ेगा। तो 100 का खुद से 3 बार मल्टीप्लीकेशन होगा, तो जीरो कितने हो जाएंगे, 6 जीरो हो जाएंगे, ठीक है। तो ये हो जाएगा सेंटीमीटर क्यूब। अब इसको अगर मैं चेंज करूं so this would be equal to 1131426.5 divide by कितने, 10 विथ 6 जीरोस, मतलब 1 विथ 6 जीरोस है ना, 6। देखो ये 1 सेंटीमीटर, ये सेंटीमीटर स्क्वायर, ये सेंटीमीटर क्यूब। अब से 6 जीरो है तो आपका डेसिमल भी 6 प्लेस पे शिफ्ट होगा, तो 1 2 3 4 5 6, तो 1.131 लिख लो, ठीक है, इतना हो जाएगा 1.131 मीटर क्यूब हो जाएगा आपका आंसर इन टर्म्स ऑफ मीटर, अगर कोई पूछेगा तो 1.131 मीटर क्यूब, ठीक है, क्लियर है, गुड टू गो। स्क्रीनशॉट आप लेना चाहो तो भैया पहले कार्रवाई यहाँ से शुरू करना, पिछले वाले से। ये हमने यहाँ पे पूरा कैलकुलेशन किया, फॉर्मूला आपको समझ में आया। वाटर लेफ्ट निकालना तो, तो पहले कितना पानी है ये पता लगाया, फिर कितना बाहर जाएगा इन दोनों की वजह से उसको हमने ऐड करके माइनस कर दिया, तो जो बचेगा वो हमारा लेफ्ट आउट वाटर होगा, ठीक है। ये फर्स्ट पार्ट, देन हमने यहाँ पे कैलकुलेशन को कंटिन्यू किया तो हमारा आंसर कितना आया finally, so it is coming out to be 1.131 metre cube. Good to go, yes sir. चलिए अब क्वेश्चन नंबर 8 देखो। A spherical glass vessel has a cylindrical neck 8 centimeter long and 2 centimeter in diameter. तो इसका शेप अगर मैं आपको बना के दिखाऊं, देखो ऐसा है कि नीचे आपके पास जो आपका यहाँ पे बेस है वो है थोड़ा आपका, आप कह सकते हो कुछ इस प्रकार, ठीक है, कुछ इस प्रकार आपका बेस है, और यहाँ पे एक जगह पे कहीं पे उन्होंने क्या कर दिया, उन्होंने इसको थोड़ा सा ओपन कर दिया और यहाँ पे उन्होंने क्या बोल दिया कि आपका यहाँ पे एक सिलेंड्रिकल सॉर्ट ऑफ स्ट्रक्चर है। तो अगर मैं यहाँ पे डायग्राम की सहायता से बनाऊं तो कुछ इस प्रकार बनेगा, मान लो वो, ठीक है, थोड़ा सा इसको हम इधर कर देते हैं, कुछ इस प्रकार आपका डायग्राम बनना चाहिए, ठीक है। ऑब्वियस ही बात है, इसमें भी थोड़ा सा यहाँ पे हम ओपन कर देते हैं ताकि ये लगे कि हाँ, तो ऐसा कुछ स्ट्रक्चर है आपका यहाँ पे, ठीक है। रफ अगर मैं आपको यहाँ पे बना के दिखाऊं तो ये टू डी में बनाया मैंने, थ्री डी में बनेगा तो आप समझ पा रहे हो कि कैसा होगा। तो आपका यहाँ पे क्या बोल रहा है कि एक व्यक्ति ने, एक चाइल्ड ने क्या निकाला, उसका वॉल्यूम यहाँ पे पता लगाया, ठीक है, और उसने जो वॉल्यूम पता लगाया वो आया 345 सेंटीमीटर क्यूब। आपको क्या बताना है कि क्या वह व्यक्ति, क्या वह छात्र छात्रा करेक्ट है या फिर नहीं। अब हम कैसे पता लगाएंगे भैया, ऑब्वियस सी बात है बिना वॉल्यूम निकाले हम तो कुछ बोल नहीं सकते। तो हमारा पहला टास्क क्या होगा, इस वेसल का वॉल्यूम पता लगाइए। चलिए, तो उसके लिए हमें जरूरत होगी भैया डायमेंशंस की। तो यहाँ पे लिखा हमने डायमेंशंस ऑफ सिलेंड्रिकल पार्ट, दो है ना हमारे पार्ट्स यहाँ पे, तो सिलेंड्रिकल पार्ट का आपने डायमेंशंस पता लगाने हैं, फिर आपने पता लगाने हैं स्पेरिकल पार्ट के। तो सर नेक यहाँ पे आप कह रहे हो आठ सेंटीमीटर लॉन्ग है, तो ये हो जाएगा हमारा हाइट, और जो रेडियस है, जो डायमीटर है वो है कितना, तो सर डायमीटर है टू, तो आपका रेडियस हो जाएगा two divide by two that is equal to one centimetre. ये क्लियर हो गया, ठीक है। अब जो स्पेरिकल पार्ट है उसके डायमेंशंस भी लिख दो ताकि आप इजीली कैलकुलेट कर पाओ चीज़ों को। तो उसके डायमेंशंस यहाँ पे हम लिखेंगे भैया डायमेंशंस ऑफ स्पीयर। तो स्पीयर के डायमेंशंस कितने होंगे, तो सर उसका रेडियस दिया नहीं, डायमीटर दिया कितना 8.5 दिया, तो यहाँ पे आप कहोगे 8.5 डिवाइड बाय 2 सेंटीमीटर। ये क्लियर है। ये देखो लिखा है यहाँ पे डायमीटर 8.5। चलिए एक पार्टीशन यहाँ पे हम कर देते हैं जिसके बाद हम कार्रवाई को आगे बढ़ाएंगे। तो अब हम यहाँ पे कहेंगे कि volume of vessel, volume of vessel is equal to, volume of vessel is equal to क्या, तो सर ये हो जाएगा आपका वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर प्लस, क्योंकि सिलेंडर भी भैया हमारे वेसल का पार्ट है, प्लस वॉल्यूम ऑफ स्पीयर। अब हमें बस इतना करना है कि कैलकुलेशन करके बताना है कि ये जो निकाला गया है वॉल्यूम वो करेक्ट है कि नहीं है। तो वैल्यूज रख दो, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा मैंने volume of vessel is equals to, cylinder का हो जाएगा pi r square h plus यहाँ पे सिलेंडर का रेडियस, सिलेंडर की हाइट, प्लस कितना हो जाएगा स्पीयर का, सर स्पीयर का होता है four by three pi r cube, ठीक है। चलिए वैल्यूज को रखते चलो भैया, फिर तो अपन सॉल्व कर पाएंगे। तो पाई फिलहाल आपको बोला गया 3.14 यूज करो, सो 3.14, हाइट आपको दी गई है 8 और रेडियस दिया गया 1, तो ये हो गया 1 square into eight plus four by three into pi की जगह रखा मैंने 3.14 और रेडियस है मेरा देखो 8.5 बाई टू, ठीक है ना। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है कि 8.5 बाई टू का क्यूब करेंगे हम, क्योंकि आर क्यूब होता है फॉर्मूला में, है ना। चलिए इसको हमें क्या करना पड़ेगा सर, इसको हमें अब हटाना पड़ेगा क्योंकि ये डायग्राम हमें समझना था वो हम समझ चुके हैं, तो फिर क्या ही सेंस है इन चीज़ों को यहाँ पे रखने का। हाँ एक पार्टीशन और ड्रॉ कर लें तो अपन यहाँ पे, ताकि कोई कंफ्यूजन ना हो कि कहाँ सवाल शुरू हो रहा है कहाँ ख़त्म हो रहा है भैया, वरना आप ही बोलोगे सर बहुत कंफ्यूज हो गए हैं, ठीक है। चलो गुड टू गो। अब यहाँ पे देखो आगे हम बढ़े तो 3.14 इंटू एट हो जाएगा, क्योंकि वन का स्क्वायर तो वन ही ना, तो 3.14 into eight plus four by three into three point one four. अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा सर, 8.5 बाई टू को आप लिख सकते हैं 85 बाई ट्वेंटी डेसिमल हटा के, लेकिन यहाँ पे जगह थोड़ी कम है तो एक काम कर सकते हैं अपन, इसको नीचे लिख देते हैं नेक्स्ट लाइन में, है ना। तो यहाँ पे लिखा अपन ने प्लस Four by three into three point one four into eighty five by twenty एक बार, इसका भी अपन को करना पड़ेगा क्यूब, तो इसको हम कर देते हैं इंटू थ्री। अब थ्री पॉइंट वन फोर क्योंकि दोनों के पास है तो कॉमन ले लेते हैं ताकि मल्टीप्लाई कम बार करना पड़े, वरना कितनी बार करेंगे, है ना। तो आपने यहाँ पे लिखा थ्री पॉइंट वन फोर, ब्रैकेट के अंदर आया eight plus four by three into अब एट्टी फाइव बाय ट्वेंटी एक बार, into eighty five by twenty दूसरी बार, into eighty five by twenty तीसरी बार। चलिए अब कुछ वैल्यूज तो कैंसिल हो सकती है, उन्हें कैंसिल करो। जैसे ये फोर फाइव ज़ा हो जाएगा ट्वेंटी, फाइव वन ज़ा, और ये फाइव एट्टी फाइव को कैंसिल करेगा तो फाइव वन ज़ा फाइव एंड फाइव सेवन ज़ा होगा ना थर्टी फाइव, कितना होगा? हाँ जी सर, फाइव सेवन ज़ा हो जाएगा तो सेवनटीन, और यहाँ पे आ जाएगा आपका बाकी चीज़ें मल्टीप्लाई होंगी। थ्री से कुछ कैंसिल हो रहा है क्या? नहीं। तो अब आपके लिए बड़ा चैलेंजिंग टास्क क्या है, ज़रा इसको कैलकुलेट करना, उसके बाद फिर थ्री पॉइंट वन फोर से मल्टीप्लाई करना, एट प्लस यहाँ पे हो जाएगा। अब एटी फाइव थ्री के टेबल से जाता है क्या सर? थ्री टू ज़ा सिक्स नहीं जाता है। एटी फाइव बाई ट्वेंटी जाएगा क्या थ्री के टेबल से, फाइव के टेबल से? सर सेवनटीन बाय फोर आप लिख सकते हैं। तो चलिए आपने लिखा यहाँ पे seventeen by three into seventeen by four into seventeen by four, ऐसा कुछ मामला बन रहा है। अब इससे ज़्यादा आप क्या ही करोगे, है ना। एट्टी फाइव को आपने कैंसिल किया फाइव से और दूसरे वाले आपने नीचे ट्वेंटी को कैंसिल किया फाइव से, तो आपके पास ऐसा कुछ मामला बन रहा है। अब देखो कुछ कुछ कैलकुलेशंस में आपको थोड़ा बहुत मेहनत ज़्यादा करनी पड़ती है, यू कांट हेल्प इट, है ना। चलो वॉल्यूम ऑफ वेसल यहाँ पे हो जाएगा थ्री पॉइंट वन फोर, अब जितना हो सके उतना सिंप्लीफाई करेंगे। एट प्लस सेवनटीन का क्यूब तो याद होना हम में से बहुतों को मुश्किल है टू बी ऑनेस्ट, और याद नहीं तो भैया लेकिन निकाल सकते हो, ऐसी कोई बात नहीं। बताओ सेवनटीन का क्यूब कितना आएगा? तो भैया सेवनटीन का क्यूब आप निकालोगे, देखो स्क्वायर तो सबको याद होता है टू एटी नाइन, क्यूब निकालने के लिए एक और बार मल्टीप्लाई कर दो तो सर चार हजार नौ सौ तेरह आएगा क्यूब। चलिए तो यहाँ पे लिखा हमने चार हजार नौ सौ तेरह, और जो डिवीजन में वैल्यू आएगी वो है four into four that is sixteen, sixteen three ज़ा कितना होगा सर? सिक्सटीन थ्री ज़ा हो जाएगा forty eight if I am not wrong, है ना। फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, सोलह तिया कितना होता है सर? छः तिया अट्ठारह, एक कैरी, बिल्कुल सर। हाँ अब इसका एलसीएम और ले लो लगे हाथ, तो देखते हैं कितना हो पा रहा है, क्या हम कर पा रहे हैं इसमें। तो सर एलसीएम यदि हम ले लें, ब्रैकेट के अंदर यहाँ पे हो जाएगा whole divide by forty eight. Now what is forty eight into eight? तो sir forty eight into eight probably होगा एट एट सिक्सटी फोर, चार यहाँ छः ऊपर, ठीक है। उसके बाद फिर हो जाएगा यहाँ पे आप देखोगे चार यहाँ छः ऊपर, एट एट सिक्सटी फोर, चार यहाँ छः ऊपर, आठ चौके बत्तीस, बत्तीस और छः हो जाएगा अड़तीस, तो 384 प्लस 4913 होल डिवाइड बाय 48। अब देखो अगर ऐसा कैलकुलेशन हो तो अगर व्यक्ति का आंसर गलत नहीं भी हो या उसके आसपास भी हो तो भी उसको नंबर तो दे देने चाहिए, क्या बोलते हो, है कि नहीं भाई? जितनी मेहनत यहाँ लग रही है कैलकुलेशन करने में उसमें तो भैया बनता है यहाँ पे देना। चलिए तो अपन ने जो निकाला इसको ऐड करो, कितना आ रहा है सर? ऐड करने पे आ रहा है 5297। तो चलिए यहाँ पे हमने लिखा volume of the vessel is 3.14 into 5297। आप भी एक बार ऐड करके देख लो भैया, मैंने अपने हिसाब से किया, 4 और 3 7, 8 और 1 9, 9 और 3 12, बिल्कुल ठीक है, होल डिवाइड बाय 48, ठीक है। अब इसको आप मल्टीप्लाई, इसको आप डिवाइड करेंगे तो फिर आपको यहाँ पे कुछ आंसर मिलेगा, फिर उसको 3.14 से मल्टीप्लाई करेंगे तब जाके कहीं आपको आपका फाइनल रिजल्ट मिल पाएगा। चलिए करिए डिवाइड 5297 को 48 से। I know मुश्किल टास्क है, पर क्या कर सकते हैं भैया, देखो थोड़ी बहुत कैलकुलेशन कभी-कभी मुश्किल आ सकती है। लगभग 110.35 के आसपास आ रहा है ना। देखो मेहनत तो लगी लेकिन अब क्या कर सकते हो, तो 110.35 के आसपास आ रहा है। अब 3.14 से इसको और मल्टीप्लाई करना है, बस इतना कार्य अगर आप कर दोगे तो आपका काम यहाँ पे हो जाएगा समाप्त। तो इसको कर दो भैया 3.14 से मल्टीप्लाई, सर 346.5 के आसपास आ रहा है, तो आप लिख दो यहाँ पे volume of the vessel is 346.5 centimetre cube, ये आ रहा है हमारा। तो जो आंसर उन्होंने बोला 345, that was close but not the exact answer, ऐसा हम बोल सकते हैं क्या? बिल्कुल सर। तो यहाँ पे हमारा जो आंसर आया 346.51 आएगा, अगर मैं टू बी वेरी प्रिसाइज अगर यहाँ पे मल्टीप्लाई करूँ तो, ठीक है। तो आप अगर देखोगे तो यहाँ पे जो दीदी का आंसर आया है वो क्लोज है but not the correct answer, मतलब हो सकता है उन्होंने कैलकुलेशन में थोड़ा बहुत उन्नीस बीस हो गया हो, कहीं डेसिमल में या कुछ फर्क आ गया हो, पर उस हिसाब से अगर हम देखें तो यहाँ पे उनका आंसर सटीक नहीं है, 345 से ज्यादा आ रहा है, 346.51 आ रहा है, तो वो हमारा आंसर होना चाहिए। यहाँ पे अगर आप इतना कार्य आपने कर लिया है तो इसका एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए तो कि आपका सवाल हो जाता है यहाँ पे समाप्त। ये था हमारी एक्सरसाइज का last question probably, right? Yes sir, चलिए बहुत बढ़िया। तो यहाँ पे हम करेंगे आज के सेशन को एंड करने से पहले समरी रिवाइज, ठीक है। तो देखो भैया, जब आपको सरफेस एरिया निकालना होता है किसी भी ऑब्जेक्ट का, तो आप क्या करते हो, यहाँ पे आप सिंपल चीजें करते हो, उन शेप्स को बेसिक सॉलिड्स के कॉम्बिनेशन के रूप में आइडेंटिफाई करते हो, फिर कौन सी सरफेस इंक्लूड हुई है कौन सी नहीं, उसके हिसाब से अपना आंसर बताते हो।
ठीक है। देन अगर आपको वॉल्यूम निकालना है तो उसमें मामला थोड़ा सा इजियर हो जाता है, क्योंकि वहां पे आपको कोई सी भी चीज एक्सक्लूड करनी है नहीं, वो कंप्लीटली होती है। मतलब वहां पे फॉर्मूला वॉल्यूम का एक ही है, लेकिन सरफेस एरिया में कर्व्ड सरफेस का अलग हो जाएगा, उसमें अगर बॉटम जोड़नी है तो अलग हो जाएगा, नहीं जोड़नी है तो अलग हो जाएगा। इस तरीके से मामला चलेगा, जिसकी वजह से आपको थोड़ी ज़्यादा और सोचना पड़ता है। पर वॉल्यूम में यूजुअली उतना दिमाग नहीं लगता, सिंपल फॉर्मूले का एप्लीकेशन होता है। इसलिए आप देखो कि वॉल्यूम में वो ज़्यादा कंडीशन दे देते हैं कि ठीक है चलो वॉल्यूम निकालिए तो बताओ इसका कॉस्ट कितना होगा, या इसमें से ये हटा दिया या ये निकाल दिया या ये माइनस कर दिया तो कितना होगा, क्वांटिटी कितनी होगी बॉल्स की या शॉर्ट्स की, वैसे क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं। तो यहाँ पे हम करेंगे हमारे सेशन को पूर्णतः एंड। हमारा यहाँ पे आज हो गया ट्वेल्थ चैप्टर समाप्त। आप समाप्त। आप सभी को हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं, मुझे भी शुभकामनाएं। और अब यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट बातें आपके मोस्ट ट्रस्टेड ऑनलाइन प्लेटफॉर्म की, जिसका नाम है definitesuccesspathshala। अब जब हम कहते हैं कि one of the most trusted है, उसका रीज़न क्या है, तो उसके रीज़न देखो यहाँ लिखे हैं। आपको ऑनलाइन लेक्चर्स मिल जाते हैं, आपको लाइव क्लासेस मिलती हैं, आपको डीपीपी शीट्स मिलती हैं सॉल्यूशन वीडियोस के साथ, उसके बाद आपको मिलते हैं हैंड रिटन नोट्स और स्टडी मटेरियल, जिसके थ्रू आपकी कंप्लीट स्टडी होती है और आप सारे सब्जेक्ट्स में अच्छे अंक प्राप्त कर पाते हैं। इसके अलावा हमारे से अगर आप जुड़ना चाहते हैं और हमारे साथ लगातार जुड़े रहना चाहते हैं तो हमारा टेलीग्राम चैनल है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, इसको ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। ये बहुत ही बेनिफिशियल है, यहाँ पे आपको रेगुलर अपडेट्स मिलते रहते हैं कि कब किस टीचर ने कौन सा नया लेक्चर पढ़ाया, कौन सा नया उनका क्लास आ चुका है, सेशन आ चुका है, जो कि आपको देखना है। अगर आप definitesuccess से कांटेक्ट करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको कॉन्टैक्ट नंबर्स दिए गए हैं। इस वीडियो को लाइक करना, सेशन को शेयर करना एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा, क्योंकि ये स्मॉल स्मॉल इनिशिएटिव्स ही हमें एक मोटिवेशन देते हैं कि हम रोज़ आपको कुछ बेहतर पढ़ाएं और आपके इस पूरे प्रोसेस में, पूरी जर्नी में आपका सहयोग दें। अपना ध्यान रखें, अच्छे से पढ़ाई करें, माँ बाप की सेवा करें, फ्रेंड्स एंड फैमिली को सपोर्ट करें एंड येस अपनी तबीयत का बहुत अच्छे से ध्यान रखें। All the best for your exams, क्योंकि आजकल हर हफ्ते होते रहते हैं, तो देते रहो, पढ़ते रहो, ध्यान रखो। Bye bye, see you soon, take care.